Hello and good evening everyone. Once again welcome back to Unacademy. This is me Kunal, your mentor for social science. So कैसे हैं बच्चे आप सब? Hello and everyone, uh, क्या हाल चाल भाई? जल्दी से आ जाओ बड़ा बच्चे, because we are going to do something super amazing. तो देखो ये चल रही है बूट कैंप सीरीज, ये चल रही है आपकी माइंड मैप सीरीज, ये चल रही है आपकी फिजिकल फीचर्स की रिवीजन। तो जल्दी से आ जाओ बिकॉज हम बहुत कुछ करने वाले हैं गाइस, बहुत सारी चीजें मेरे पास आपको बताने के लिए, आपको कराने के लिए। तो आपके लिए मेरे पास बच्चे माइंड मैप्स है मेरे पास आपको करवाने के लिए बच्चों, बहुत सारे क्वेश्चंस हैं। तो जल्दी से आइए, रिवाइज करिए, हम भी रिवाइज करते हैं, आप भी रिवाइज करो। Let's get started, come on. 32 बच्चे ऑलरेडी आ चुके हैं। I need more and more more and more people. Okay, that is amazing amazing amazing. चलो तो सबसे पहले तो मुझे ये बताओ कि कितने बच्चे सबसे पहले माइंड मैप्स करने में इंटरेस्टेड है कि क्विज करने में इंटरेस्टेड है? जल्दी से मेरे को बताओ कि बच्चों आप लोग माइंड मैप करने में पहले इंटरेस्टेड हैं कि मैं पहले थोड़ा सा आपको पढ़ा दूं जबरदस्त तरीके से, या फिर आपको लगता है कि आपको क्वेश्चन आता है और आपको ये चैप्टर आता है और कहीं ना कहीं सर हमारा टेस्ट करवा दो, हमें क्विज करनी है पहले, ऐसा अगर लग रहा है। Okay okay, hello Nitesh, hello Nandini, क्या हाल चाल? Okay, you are there in the participants. बच्चे मैं नहीं हूं पार्टिसिपेंट्स में फिलहाल तो। Uh, या लाइव इज ऑलरेडी ऑन बच्चे। Hello Ritika, hello Draco gaming, dark, we have, या so it's it's going to start, it's going to start बच्चों, the class is going to start at 8 itself. थोड़ा सा technical issues, I got delayed by 1 minute, that's all. चलो quiz quiz quiz, okay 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 okay, fine fine fine. चलो ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है, सुन लिया बच्चों, सुन लिया आप लोग की सबकी बात सुन ली। तो I need maximum people right here. Okay okay okay, कोई बात नहीं, चलिए। सो बच्चों, my name is Kunal, I teach everything to you in SST only on class 9 channel, right guys, and also on Unacademy app. जल्दी से चलते हैं हम लोग फटाफट से। तो भाई जब तक हमारे सुपर सुपर बच्चे ज्वाइन कर रहे हैं, जल्दी से मैं आपको बता दूं, प्लस कोर्सेज पे आ जाओ बिकॉज यहाँ पे पढ़ाई बहुत जबरदस्त होती है बच्चे, एकदम distraction free, back to back आपको सेशंस यहाँ पे कोर्सेज के फॉर्म में बहुत सारे कोर्सेज में आप एनरोल कर सकते हैं। एक subscription is your one stop solution, mock test, live test, PDFs, ये सारी चीजें आपको मिल जाती हैं सिर्फ और सिर्फ कब, सिर्फ और सिर्फ बच्चे मुश्किल से 1150 रुपए के आसपास पर मंथ की कॉस्टिंग। अगर आप सी के जीरो वन मेरा कोड यूज करते हो और वन टू वन अटेंशन चाहिए तो बच्चे आप क्या कर सकते हैं, बहुत सिंपल सी बात है, अनअकैडमी आइकॉनिक पे आना है, राइट। तो यहाँ पे प्लस के बेनिफिट्स तो होते ही होते हैं, साथ साथ बच्चे one to one mentorship, one to one doubt solving sessions, weekly report cards, parent teacher meeting, ये सारी चीजें आपको मिलती हैं सिर्फ 1000 से 1100 रुपए और एक्स्ट्रा खर्च करने पे, राइट। मुश्किल से बच्चे 22-2300 रुपए अपने और खर्च करने, लाइक टोटल पे करने हैं पर मंथ के हिसाब से, and that you can be on the iconic, right. चलिए, तो आप बच्चे पार्ट्स में पे करिए, आप जीरो कॉस्ट ईएमआई में पे करिए। सिंस जनता का जो वोट था वो बहुत ज्यादा था मेंटी की तरफ, so I will begin with Menti and then will go on to the mind maps, right guys. चलिए, तो आज का हमारा कोड नोट कर लीजिए 57180397। कम ऑन गाइस, जल्दी से फटाफट से कोड नोट कर लीजिए 57180397। Here we have, here we have.
हेलो कनक बच्चे देखो मैं अभी बहुत सारे बच्चों को देख नहीं पा रहा हूँ, so I am very humble apologies to all you, all of you जिन्होंने अभी भी ज्वाइन किया है बच्चे। नमस्कार, सत श्री अकाल, की हालचाल सब बढ़िया चल रहा है। चलिए तो जल्दी से मैं कोड आपको दे देता हूँ। बच्चे कोई बात नहीं अलीना, आप, आप गेस मारना, देखो शायद आप कुछ कर पाओ, है ना। चलो तो you can at least try it out being in seventh. अगर आप नाइन्थ के क्लासेस करते हो तो क्या बात है, है ना। चलिए amazing, so that's a code, I am very very good. आ जाओ इतने, आ जाओ जल्दी से आ जाओ, निहारिका आ जाओ, कम ऑन गाइस। 84, hello Jyoti Gupta, how are you, कैसे हैं आप? आ जाओ, आ जाओ जल्दी इतने आ जाओ। Hello Harsh Singhal, how are you? Hello Kanak. CHMU is actually Chhatrapati Shahu Ji Maharaj University. CHMU is actually the full name of Kanpur University. Okay, तो मतलब जहां से I passed out and then uh, most of the things. Okay, I'm good, I'm good, I'm good. Hello Parv, क्या हाल चाल? हेलो गुंजन, क्या हाल चाल? बहुत दिन बाद आए हो आप। चलिए, shall we start guys, shall we start, shall we start? क्या हम लोग स्टार्ट करें? Give me a thumbs up in the chat फटाफट से। Shall we start guys? बच्चे चैप्टर बहुत मजेदार है, बहुत इजी है, मैंने प्रॉपर क्लासेस भी डाले हैं, आज भी थोड़ा एक्सप्लेन करूंगा आपको तो आराम से समझना, ठीक है। चलिए ओके, चलो let's get started, let's get started. 90 बच्चे मेरे साथ यहाँ पे, and here we go, here we go, here we go. चलो let's get started भाई। 83 बच्चे, I need 83 likes on the session right now. Come on guys. The core of the Himadri region, Himadri, the greater Himalayas, is composed of dash, gravel, sand, granite या igneous rocks. क्या लगता है आपको भाई, जो हमारे हिमाद्री रीजन का जो कोर है that is composed of gravel, sand, granite या फिर igneous rocks. What do you feel is the correct answer? Very very simple. Hello Saumya, how are you बच्चे? Hello everyone, hi Preeti. आप जल्दी से ज्वाइन कर लो, बहुत ज्यादा क्वेश्चंस आपके मिस नहीं हुए। और इनफैक्ट ये तो बोनस क्वेश्चन समझ लो बच्चे, टॉप 20 MCQs कर रहे हैं एक तरीके से, मैंने बोनस क्वेश्चन आपको दे दिया है यहाँ पे, ताकि हमारे बहुत सारे बच्चे अगर ज्वाइन नहीं कर पाए तो वो भी ज्वाइन कर ले। तो भाई कल वाला पीक चाहिए मेरे को, 100 प्लस बच्चे चाहिए यहाँ पे कल मॉर्निंग, आ जाओ जल्दी से। Gravel, sand, granite, igneous rocks. Correct answer guys granite, ठीक है। तो हमारा जो हिमाद्री रीजन है that is asymmetrical in nature and composed of granite. Granite एक तरीके का रॉक होता है, समझ सकते हो, ठीक है। Brand the broken, Niharika, Krishna, Harman from PW, hi Harman, how are you? That's Harbaljinder वाला आईडी है ना, वही हो ना आप? चलो, we have captain Srishti, Priyal, Chhavi, Johanna and Pingu with us. Let's move on further. तो भाई जिन बच्चों ने अभी अभी ज्वाइन किया है, welcome once again guys to Unacademy to CBSE class 9। My name is Kunal and I am your educator for SST guys, ठीक है। चलो तो जिन्होंने अभी अभी ज्वाइन किया है भाई, बिल्कुल ऐसा मत सोचना कि सर आपको इग्नोर कर रहे हैं, मेरा common welcome to each one of you. Okay, so Majuli is a river in island located in which river? Ganga river, Brahmaputra river, Yamuna river या फिर कोसी रिवर। रिवराइन आइलैंड का मतलब होता है जो रिवर के अंदर बच्चा आइलैंड सिचुएटेड हो। जनरली आइलैंड्स आपको कहां देखने को मिलते हैं? सीज एंड ओशंस के अंदर, ठीक है। So basically an island that is situated in a river, it's actually termed as an riverine island. In simple terms, बहुत सिंपल सीधी सरल भाषा में आप समझ सकते हैं, ठीक है। चलिए फटाफट से बताइए कौन सा रिवर है? गंगा है, ब्रह्मपुत्र है, यमुना है, कोसी है। Very simple.
Uh, सर आप हो क्या पर्सनल ट्यूटर के लिए ही क्या? uh, नहीं बच्चे, मैं पर्सनल ट्यूटर वाला सीन तो नहीं है। I am here in Unacademy, आपको पढ़ाता हूं मैं बहुत सारी चीजें। आप पर्सनल ट्यूटर वाला अगर आपको फील आता है ना, वो आइकॉनिक पे आता है, बिकॉज आइकॉनिक के अंदर ना आपको मतलब वन टू वन एक एक चीज सॉल्व की जाती है। आपके डाउट्स भी बच्चे वन टू वन सॉल्व होते हैं, प्लस आपके मतलब जितने भी प्रॉब्लम्स उनको वन टू वन हम मेंटोर करते हैं, राइट। करेक्ट आंसर इज ब्रह्मपुत्र। यहाँ पे we have doctor centipede, dragon Krishna, brand, Harman, Niharika, Chhavi, Priyal, Johana, Ankush. Well done guys, बहुत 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 अच्छा कर रहे हैं आप लोग। चलिए आगे चलते हैं बच्चे on the next question. Let's move to the next question. Hello Devendra, कैसे हो बच्चे? You are the amazing students I have. In in fact I love teaching you guys, इसलिए बता रहा हूं मैं, मजा आ जाता है मेरे को आठ बजे तुम्हारे साथ आकर के मजे करके, है ना। चलो, दून्स लाई बिटवीन, दून्स किसके बीच में लाई करते हैं? हिमाचल एंड शिवालिक्स के बीच में, मध्य प्रदेश में, उड़ीसा में, या फिर हिमाचल और हिमाद्री के बीच में। दून्स याद है ना, लो लाइंग वैलीज, लॉन्गिट्यूडनल वाली, कहां पे लाई करता है? बहुत सिंपल सा है। हेलो मोहित, हेलो प्रत्यूष, क्या हालचाल? नमस्कार रितिमा, हाय रितिमा, कैसे हो आप? Okay, hello everyone, hello Shreya, hello सिक बॉय, क्या हो गया? हेलो कनिष्का, हाँ हर्षित इज देयर, हर्षित तो मेरा बहुत पुराना इंसान है। हाय हर्षित, कहाँ जा रहे हो तुम? अच्छा आप हो doctor centipede, okay okay okay. आज ज्योति जी बच्चे देखो अभी तक ऑफिशियल सैंपल पेपर्स तो नहीं रिलीज हुए हैं, टू बी वेरी ऑनेस्ट, ठीक है। अभी तक official sample paper CBSE class 10 का आया है, Class 9 का ऐसा करके नहीं आया है। तो हाँ, but there are certain books in the market coming up जिन्होंने अपने सैंपल पेपर्स फ्रेम किए हुए हैं, तो यू कैन गो विद दैट। तो बहुत सारे हैं इस टाइम पे। अदरवाइज हम आप अनअकैडमी के ऊपर भी हम लोग देते हैं बच्चे, बट डिपेंड्स अपॉन आप प्लस कोर्स में है तो आपको सारा मॉक टेस्ट वगैरह इन हाउस डिजाइंड आपको प्रॉपर मिलता है, right. Himachal and Shivaliks is the correct answer guys. तो यहाँ पे आपको बहुत सारे, मैंने वही बताया ना आपको, इसीलिए इतना बेहतरीन है कि मतलब आपको इतनी सारी चीजें मिलती हैं apart from the normal classes, तो दैट्स द रीजन, राइट। जोहाना, निहारिका, हरमन, प्रियल, सभी, Anjishnu, we have Nishant, we have Arbik from Assam. Hi Arbik, how are you? We have Suhail joining us from Assam as well. Suhail भाई हमको रोज ज्वाइन करते हैं आसाम से, है ना। आजम आजम भी ज्वाइन करते हैं हमको शायद। So let's let's move further. Okay, so the region where the rivers reappear, वो रीजन बताइए जहां पे ऐसा लगता है कि रिवर्स जो हैं वो रीअपियर कर गई। तेराई रीजन, भाबर रीजन, भांगर रीजन या फिर Khadar region. Come on, very very simple. Hello Kushagra, yes Kushagra, hi, सबकी favourite Tanvi, very good evening. Hello Nandini, अच्छा कंप्यूटर exam है बच्चे, बेस्ट ऑफ लक। बच्चे cbse के papers depends upon lot of schools and all. देखो cbse गाइडलाइन देता है, कई बार ऐसा होता है कि स्कूल्स उस गाइडलाइंस को फॉलो करके ना बच्चे एक पेपर डिजाइन करते हैं जो लोग आप लोग देते हैं, ठीक है। तो मतलब इस तरीके से चीजें चलती हैं।
अच्छा अच्छा, ओके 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 बच्चे, it will come Chandan, not a problem, आ जाएगा। Maybe some technical issues at the Menti, हो सकता है आपके साथ साथ बहुत सारे रैंकर्स होंगे, so don't worry, you are here. मुझे पता है चंदन भाई आप बहुत अच्छा खेलते हो। करेक्ट आंसर इज तेरह ही रीजन गाइस, तेरह ही तेरह ही, ठीक है। तो तेरह ही वो रीजन होता है जहां पे रिवर्स जो है आपकी रीअपियर करती हैं, राइट, ध्यान रखना इस चीज को। Chhavi, Nishan, Janvi, Aditya, Khyati, Ishan, Dimple, we have Krishna, we have Dragon, we have बहुत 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 अमेजिंग खेल रहे हैं बच्चे, बहुत अच्छा कर रहे हैं। रीअपियर मींस का होता है मतलब बच्चे जो वाटर का वॉल्यूम है ना, रिवर का जो वाटर है उसका जो वॉल्यूम है वो काफी ज्यादा बढ़ जाता है, ठीक है। मतलब एक रीजन होता है हमारा भाबर, वहां पे ऐसा लगता है कि रिवर्स का वॉल्यूम खत्म हो गया, रिवर्स गायब हो गई, ठीक है। बट तेरा ही वो रीजन होता है बच्चे नॉर्दर्न प्लेन्स का जहां पे रिवर्स वापस अपने फुल फ्लो में दिखाई देती है आपको, राइट। अच्छा, बार्चन्स कहाँ पे मिलते हैं हमको? डेजर्ट रीजन में, प्लेन रीजन में, प्लेट्यू रीजन में या फिर हिल्स में? कम ऑन फटाफट से बताइए, where can you find the barchans guys? Desert region, plain region, plateau region या फिर hilly region? What is the correct answer? Hi Nandini, I know that बच्चे, I I know that, I know that, I know that. अच्छा, Medha's friend Shambhavi, okay fine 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 fine, got that, got that, got that, absolutely right, not a problem, best of luck, do amazingly well. Okay okay, got that. Okay Kanishka, that's amazing, that's amazing. Any help I could do, please do tell me. Right, so correct answers बच्चों desert regions. Barchans are actually the crescent shaped sand dunes, ठीक है, सैंड ड्यून्स होते हैं। सैंड ड्यून बहुत सिंपल सी चीज है, जैसे आप समझ लो सैंड का पहाड़, ठीक है, सैंड का हिल, उसको हम सैंड ड्यून कहते हैं। सो बार्चन्स एक स्पेशल टाइप के होते हैं जिनका शेप जो है ना थोड़ा सा क्रीजेंट होता है, ऐसा पतला सा कट करके, right. So that are they are found in the desert regions. अच्छा क्वेश्चन है, आने के चांसेस हैं, that's why they are in the Menti guys. तो Janvi, how are you by the way, a long time, काफी लंबे टाइम बाद देखा आपको। We have Krishna, Dragon, Dimple, Ishan, Khyati, Nishant, Chhavi, Aditya Pradhan. Hi Aditya, कैसे हो? How are you? Welcome back to the leader boards. Bollywood का दादा श्रेवांश वो भाग गया है आजकल, मेरी बात नहीं सुनता, बहुत नालायक हो गया, पता है तुमको। ओके, तो बच्चे 94 बच्चे लाइव है यहाँ पे, I need full 94 to like the session. Come on guys, फटाफट से। Area around the Kerala is known as dash. आपको बेसिकली बेटे कोस्टल प्लेन बताना है, ठीक है, ध्यान रखो। केरला के आसपास वाला जो कोस्टल प्लेन है वो कौन सा प्लेन कहलाता है? कन्नड़ कोस्ट कहलाता है, मलाबार कोस्ट कहलाता है, कथियावर कोस्ट कहलाता है, या फिर आपका कोंकण कोस्ट कहलाता है? जल्दी से बताइए फटाफट से। 94 बच्चे लाइक करो फटा की फट, ठीक है, 100 प्लस लाइक सेम करते हैं on the session guys. Come on, need maximum people to be here on the Menti, on the leader boards. आते जाइए जल्दी से भाई, एकदम चलते रहना अपने को, रुकना नहीं है इधर पे, बिल्कुल सही बात। Okay okay okay.
How to revise SST? What I can do is I'll make a short 10 to 15 minutes video, है ना? In that I will premiere. I'll try to premiere that video, so that will be fine. तो आपको पता भी चल जाएगा कि सर sst के कैसे डिफाइन करें, क्या, क्या होने चाहिए top tips, right? So that could be a good way, so that मतलब आपको हैंडी हो जाएगा, है ना। चलिए, सो करेक्ट आंसर सब मलाबार कोस्ट, बिल्कुल सही बात है बेटा। केरला के मलाबार पराठे बड़े ही टेस्टी होते हैं, उनसे आप मलाबार कोस्ट याद रख लिया करो, ठीक है। We have January joining us, that's Jan, we have Afreen, we have TS, we have Vishav. Best of luck Vishav for your SST exam. Uh, we have Dimple, we have Dragon, Khyati, Krishna. चलिए अब लीडर बोर्ड्स मैं रीड करने वाला हूं दो क्वेश्चन के बाद, ठीक है। चलो let's focus on question number 7। देखो आज ना मैं चार्ट्स पे थोड़ा कम ध्यान दे रहा हूं बिकॉज इट्स मोर इंपॉर्टेंट कि आप लोग के साथ क्वेश्चंस को डिस्कस करते रहा जाए, है ना। चलिए, so mountain ranges in the eastern part of India forming its boundary with Myanmar is collectively called as dash. Himachal, Uttarakhand, Purvanchal या गैंगटॉक? फटाफट से बताओ बच्चे, फटाफट से कौन से माउंटेन रेंजेस है भारत के नॉर्थ ईस्टर्न पार्ट में, right, eastern north eastern part में that forms a boundary with Myanmar, ठीक है। कौन से रेंजेस है हमारे? हिमालय का ही पार्ट है, एलिवेशन ठीक ठाक है, कभी कहीं बहुत ऊंचा भी है। हिमाचल है, उत्तराखंड है, हमारा पूर्वांचल है, या फिर अपना गैंगटॉक है। बहुत सिंपल क्वेश्चन है गाइस, बहुत बहुत सिंपल है, अच्छा क्वेश्चन है, प्रोबेबल क्वेश्चन है, आ सकता है। चलिए ओके देव की बच्चे, you are also such amazing learners, है ना। कुशाग्र आपकी बात मैंने सुन ली बच्चे, I take into consideration for same, ठीक है, कि what should be the strategy to crack your term 1, right, a strategy session type. Okay that's amazing. चलो, so that's a good suggestion I must say, thank you so much Kushagra, really thank you so much. Okay, Khyati, Krishna, Ehsan, Janvi, Dimple, Dragon, Vishav, we have Jaan, we have Afreen, we have TS. क्या बात है भाई, बहुत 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 अच्छा कर रहे हो यार, बहुत बढ़िया कर रहे हो आप लोग। चलिए let's move on to question number 8। देखो क्वेश्चन नंबर 8 का अपना ही अलग ठाट है और देखते हैं कितने बच्चों ने यहाँ पे लाइक किया हुआ है। भाई 100 प्लस लाइक सेम कर रहे हैं बच्चे आज भी ऑन द सेशन। चलिए, western coastal strip south of Goa, अगर आप गोवा के साउथ में जाएंगे तो हमारा जो वेस्टर्न कोस्टल स्ट्रिप है हम उसको क्या कहते हैं? कोरोमंडल कहते हैं, कोंकण कहते हैं, कन्नड़ कहते हैं, या फिर नॉर्दर्न सरकार कहते हैं। कम ऑन जल्दी से बच्चे एलिमिनेशन टेक्निक लगाइए और ये आंसर आपके सामने आने वाला है। कैसे लगाओगे एलिमिनेशन मैं आपको बताता हूं अभी। कुछ बॉलीवुड का था एक्चुअली, मेरा एक फ्रेंड था जो मेरे साथ आता था कई बार सेशंस के ऊपर, आजकल वो भाग गया है, वो वर्ल्ड टूर मार रहा है, so that's the reason he is not there in the it it was a hand puppet basically, right. Sir क्या नाइन्थ में नाइट स्टडी की जरूरत है? कृष्णा बच्चे डिपेंड्स अपॉन आप कितने टाइम्स में अपने लेसन्स को पूरा कर पाते हो। आई नॉट सजेस्ट कि नहीं भैया मैंडेटरी है, बिल्कुल नहीं। करेक्ट आंसर बच्चे कन्नड़। देखो मैंने पहली बात की है वेस्टर्न कोस्टल स्ट्रिप की, तो कोरोमंडल कोस्ट और नॉर्दर्न सरकार आते हैं भारत के ईस्टर्न कोस्ट पे, तो आपके ऑप्शन नंबर ए और ऑप्शन नंबर डी तो यहां से चला गया। कोंकण कोस्ट खुद महाराष्ट्र से गोवा वाले रीजन को बोलते हैं, that is the Konkan coast, तो ये भी क्रॉस हो गया। आपके क्या पास बच्चा बच्चे कन्नड़ कोस्ट, ठीक है। So Kannada coast is the correct answer for this particular question.
देखो कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो नाइट में काफी कंफर्टेबल होते हैं, but always make sure that you guys get a good sleep. अगर आप nights night owls, like I was a night owl guys, तो अगर आप लोग रात के टाइम पढ़ाई करते हैं तो देखो पहली चीज तो इतना रिक्वायरमेंट है नहीं, because you are in ninth, इतना ज्यादा syllabus नहीं कि आपको रात रात भर पढ़ाई करनी पड़े। तो आप एक सफिशिएंट टाइम निकाल लीजिए अपने डे का, maybe you can study up to 11 और 12 पीएम, आप उसके बाद सोइए जरूर, ठीक है। बिकॉज, uh, हाय शिवम कैसे हैं? बिकॉज बच्चे देखो बहुत इंपॉर्टेंट बात है, अगर आप लोग सोगे नहीं आपका माइंड टायर्ड होगा, सो कहीं ना कहीं जो आप, uh, रिवाइज करोगे, जो आप पढ़ोगे, उसको आप अच्छे से रिटेन नहीं कर पाएंगे, right? Because mind also needs rest, आप उसको ओवरबर्डन नहीं कर सकते। So please have a good sleep, have some good meals and try to take out some recreational time and along with that, uh, get on with your studies, right? तो आप पढ़ सकते हैं, 11 बजे तक पढ़िए, 12 बजे तक पढ़िए, यू स्लीप अर्ली, थोड़ा सा पहले, uh, सो जाओ, सुबह उठ के पढ़ लो, ऐसे करके आप मैनेज कर सकते हो, राइट? मैंडेटरी नहीं भैया, नाइट आउल बनने की जरूरत नहीं है अभी आपको। So a narrow gap in a mountain range providing access to the other side, ऐसे गैप्स को हम क्या कहते हैं बच्चे? पास कहते हैं, खाई बोलते हैं, पाश्तून कहते हैं, या फिर वैली बोलते हैं। क्या लगता है आपको क्या होना चाहिए आंसर? अच्छा, your friend is a spammer, बहुत अच्छा लगा भाई, क्या हॉबी है, मजा आ गया सुन के, मतलब अल्टीमेट भाई, अल्टीमेट है, मतलब होनी चाहिए, जरूरी है। हाय बॉर्न टू डिस्ट्रॉय, बच्चे क्या क्या पूछ रहे हैं आप, प्लीज अपना क्वेश्चन फिर से करेंगे। I have already brought it Nandini Gupta, मैंने ऑलरेडी बच्चे आज Mind Maps लिए हुए हैं उसके, so I will be discussing with it. Correct answer pass. So my dear born to destroy, आप प्लीज अपना क्वेश्चन एक बार रिपीट कर सकते हो, humble request because I have missed your question, मैंने बहुत देर से चार्ट नहीं देखा, सो दैट्स द रीजन। तो can you please repeat your question, I will be very happy to help you. चलिए, so let's move to the next question. 106 बच्चे यहाँ पे लाइव हैं, 106 लाइक्स चाहिए मेरे को on the session right now guys, come on जल्दी से आ जाओ। I need 106 likes on the session guys, come on, keep on coming. अभी बताते हैं आपको कोस्टल एरिया का नाम रखने का तरीका एकदम बढ़िया तरीके से। बॉर्न टू डिस्ट्रॉय बच्चे please ask your question once again. Okay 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 okay, fine fine fine, sure sure sure. Hi Stuti, how are you? अच्छा okay fine fine fine, okay बच्चे। तो sir are you are you a Potter head? Okay, thank you so much for asking the question. First of all answer is no, I am not, ठीक है, मैं नहीं हूं बच्चे, ठीक है। So which two hills are located in the south east of Eastern Ghats? Mizo hills, Naga hills, Mizo hills और Patkai hills, Javadi and Shevaroy hills, Shevaroy और Mizo hills. Okay.
Uh, Shubh, that's a university name, that's a university name. Kanpur university का फुल फॉर्म है वो, ठीक है। तो बहुत लंबा चौड़ा, छत्रपति शाहू जी महाराज, काफी लंबा चौड़ा है, राइट। हाँ, I'll, I'll, I'll tell, don't worry about it. Very very simple. I'll, I'll tell you बच्चे, बहुत सिंपल तरीके से मैं बताता हूँ। Shreya got it, I, I got your point, I got your point. बच्चे आपका पॉइंट बिल्कुल सही है कि सर कह रहे हो। बच्चों यहाँ पे जावड़ी और शेरवा का करेक्ट आंसर था कि सर मेरे यहाँ सब्जेक्टिव एग्जाम्स भी हो रहे हैं, तो, uh, what I can do is I can find out some questions. I'll, I'll basically frame out some questions and I'll make sure कि वो सब्जेक्टिव वाले क्वेश्चंस आपके साथ शेयर किए जाएं, uh, in a form of a session so that it will be helpful for you, right? So पता ही नहीं क्यों बच्चे ऐसा क्यों कर रहे हैं, मतलब, uh, what I feel is CBSE ने बहुत स्ट्रेट अवे बोला है कि आपको सब्जेक्टिव लेने की जरूरत नहीं है, objective is sufficient enough 40 marks के, बट लेट्स सी, कोई बात नहीं, you can't do anything about it, but I will make sure कि I do the same, right? चलिए, so longitudinal valleys lying between lesser Himalayas and Shivaliks. अभी मैंने कुछ उल्टा करके क्वेश्चन पूछा था, अभी उस क्वेश्चन को फिर उल्टा करके आपसे पूछ लिया है। प्लीज इस बार गलत मत करना, 100% आंसर्स करेक्ट चाहिए। थोड़ी देर पहले मैंने क्वेश्चन अलग टाइप से पूछा था, फिर से मैं आपसे क्वेश्चन पूछ रहा हूं। चलिए बताइए, longitudinal valleys that lie between the lesser Himalayas, जिनको आप हिमाचल भी कहते हैं, and Shivaliks, Kangra valley, Doon valley, Shipki La और जोजिला। चलिए बिल्कुल बेटा, ट्रिक है, ट्रिक है, हम लोग करेंगे अभी, हम लोग Mind Maps करेंगे तो आपको बहुत सारी ट्रिक्स मैं बताऊंगा, ठीक है, आराम से हम लोग Mind Maps करेंगे, आप लोग बहुत सारी ट्रिक करेंगे, चल मारिए। चलिए श्रेया बच्चे have already replied. Uh, some very good suggestions coming to me, how to fill the OMR sheet, what mistakes not to do. Uh, बड़े अच्छे अच्छे सजेशंस लेके आ रहे हो तुम लोग, मतलब this is amazing, thank you so much. I will note this, uh, this, uh, all these things down. Shreya का नंबर 1 सब्जेक्टिव, कुशाग्र का एग्जामिनेशन strategy, देन जोया ने मेरे को सजेस्ट किया कि सर एक, uh, session on the OMR sheet. तो ये तीन सेशंस या तो ऐसा एक, एक ऐसा वीडियो जहां पे तीनों चीजें कंबाइन हो सकें, राइट। तो thank you so much guys, I remember your name in fact, Shreya, Kushagra and Zoya for the amazing suggestions. चलिए, so let's move on further. Khyati, Janvi, Vishav, Afreen, TS, Neha, Aditya, Krishna, Nishant and Harman from PW. बहुत अच्छा कर रहे हो guys, you are doing absolute amazing, right. चलिए तो let's move on to question number 12. Question number 12 की तरफ चलते हैं जल्दी से। यस आई नो बच्चे, your SST exam is there, okay, तो best of luck for that. Any problems you can just share it with me. हाँ बच्चे, मैप आएगा आइडेंटिफिकेशन बेसिस पे। अभी जो सैंपल पेपर्स में आया उसमें मार्किंग के लिए तो नहीं आया है, आइडेंटिफाई करने के बेसिस पे आएगा, तो it's comparatively easy, right. So geologically which of the following physiographic divisions of India is supposed to be one of the most stable land blocks? Himalayas, northern plains, peninsular plateau या फिर पूर्वांचल?
जानकी जी, जानकी जी बेटा आप session के लास्ट तक रुकिएगा, ठीक है, session के लास्ट तक रुकिएगा। हम लोग Mind Maps भी करेंगे, सिर्फ क्विज नहीं करने वाले, हम लोग Mind Maps करने वाले हैं, जहां पे मैं आपको पूरा टॉपिक बहुत शॉर्ट में रिवाइज कराऊंगा, ठीक है। तो आपको सारे ट्रिक्स, सारे Tips मैं आपको बता दूंगा कि कैसे लर्न करना है, कैसे याद करना है, ठीक है। तो करेक्ट आंसर्स बच्चों यहाँ पे पेनिनसुलर प्लेट्यू, ध्यान से रखिए ध्यान बच्चे। I will be doing it, session is mind maps plus top 20 MCQs, तो 20 MCQs के बाद हमारा पार्ट 2 Mind Maps ही है, तो we will be revising the chapter, right, don't worry about it. देखो जब Mind Maps लिखा है तो मतलब मैं Mind Maps करवाऊंगा, है ना, बहुत सिंपल है। चलिए let's move on to question number 13, question number 13 पे चलते हैं फटाफट से, फटाफट से। आ, बच्चे यूपीएससी, uh, कोर्स नहीं होता, it's an exam, IAS civil services exams. I given it 4 times, out of which I have cleared the exam 2 times, the prelims one, ठीक है, when we have the mains and all, तो फिर उसमें थोड़ा सा मामला चले, तो that, that's a basic thing. So that's in self a kind of thing and experience that I'm sharing with you guys in lots and lots of things, lots and lots of ways, right? चले, so which of the following physiographic divisions of India was formed out of accumulations in the Tethys geosyncline, ठीक है, that is, uh, the Himalayas, the northern plains, the peninsular plateau या फिर the Indian desert. जहां पे आपको वर्ड टेथिस दिख जाए, दिमाग सीधा अपने हिमालय पे लगाना है, राइट। कहीं भी आपको टेथिस दिख जाए बच्चे, आपके क्या करना है, सीधा सीधा अपने हिमालय पे अपना, अपना माइंड लगा देना है, दैट्स ऑल। बच्चे एक चीज याद रखो, राइट, दैट्स वेरी सिंपल। आ, भाई मैं ऑलरेडी मेंटी ले चुका हूँ पॉलिटिकल साइंस पर भी, Mind Maps के साथ लिया है, सो बच्चे आपने मिस किया है उसको। We have taken mind maps plus top 20 MCQs, what is democracy, we have also taken it on constitutional design, and I think fourth या फिफ्थ मेंटी था मेरा वो, राइट। सो अब मैं जब अगला मॉक टेस्ट लेके आऊंगा, मैंने 6 मॉक टेस्ट लिए आपके, सेवेंथ मॉक टेस्ट लेके आऊंगा, तो उसमें I again include the questions from the complete sst, ठीक है। तो उसमें I be including the this thing also. चलिए क्रीजन शेप्ड सैंड ड्यून्स हमने थोड़ी देर पहले नाम डिस्कस किया है, चलिए फटाफट से बताइए, हमने ये बोला था कि कहां पे मिलते हैं, अब क्वेश्चन है कि क्या नाम है इनका, crescent shaped sand dunes, barchans, shifting dunes, karchans या खुरचन। Come on, very very simple guys, very very simple. That's amazing Priyanshu, बहुत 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 अच्छा है बच्चे। Shweta is asking sir from which, uh, class we have to start preparation for UPSC. बच्चे it's not mandatory exam, ठीक है। तो अगर आप आगे एस्पिरेंट हो आईएएस आईपीएस ऑफिसर्स बनने के, तो आपके लिए exam होता है ये, ठीक है। तो it's UPSC civil services exams होता है, तो इट्स फाइन, अगर आप अपने ग्रेजुएशन में भी स्टार्ट करते हैं प्रिपरेशन करना, मोर देन इनफ, 2 से 3 साल बहुत आराम से भी आप कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो अभी, अभी इसकी जरूरत नहीं है, ऐसा नहीं कि 9 10th 11 12th से फोकस कर लो, तो यू हैव इनफ टाइम। अगर आप ग्रेजुएशन टाइम पे भी आप प्रिपेयर करेंगे तो you will have enough amount of time, right? Because जब तक आप 21 ईयर्स के नहीं हो जाते, आप ग्रेजुएट नहीं हो जाते, तब तक आप एलिजिबल ही नहीं होगे exam देने के लिए, है ना। चलिए, सो करेक्ट आंसर यहाँ पे बार्चन्स, जो कि बिल्कुल सही जवाब है, that is crescent shaped sand dunes. That's amazing guys. Ankush, Afreen, Arman, Ishan, we have Shivam, we have Nishant, uh, we have Aditya, we have, uh, Neha, we have Vaishav, Vishav, we have Janvi. Vishav फिलहाल मेरे को लग रहा है तुम्हारे मार्क्स बहुत अच्छे आने वाले हैं, because I can see your preparation Vishav. So best of luck from my side, एकदम जबरदस्त, बहुत अच्छा exam करके आना बच्चे, ठीक है। बेस्ट ऑफ लक बच्चे, बेस्ट ऑफ लक। अच्छा, कुमाऊं हिमालयास, कुमाऊं हिमालयास बच्चे कहाँ पे लाई करते हैं, जल्दी से बताइए फटाफट से। ब्यास और रावी रिवर के बीच में, चेनाब और रावी रिवर के बीच में, सतलज और काली रिवर्स के बीच में, और ब्यास और चेनाब रिवर्स के बीच में। ये रीजनल हिमालयास को लर्न करने का मैं बड़ा मजेदार तरीका आपको बताऊंगा अभी in the medium, in the mind maps, right. चलिए, अगेन ऑलरेडी सोया, ऑलरेडी टेकन इनटू कंसिडरेशन। आईआईटी जेईई के लिए बच्चे बेस्ट तरीका तो मैं आपसे कहूंगा ओलंपियाड देना शुरू करिए। आपका माइंड का जो स्टेट, अ, लेवल है, पहले उस लेवल पे आना बहुत जरूरी है। क्लास नाइन्थ में एनएससीजेएस होता है, आपके पीआरएमओज वगैरह होते हैं जो कि काफी हाई लेवल ओलंपियाड्स हैं, तो उनमें एनरोल करना शुरू करिए, उनको देना शुरू करिए। क्लास 9 के अंदर बच्चे आपको 11th के लेवल के क्वेश्चन मिलते हैं सॉल्व करने के लिए। सो जो आपको आईआईटी जेईई वगैरह के लिए जो माइंड है वो बहुत कॉम्पिटेटिव होना जरूरी है। एनसीईआरटी से आपको ऊपर उठना पड़ेगा, बुक से थोड़ा बाहर निकलना पड़ेगा, एंड वो तब पॉसिबल है जब आप ओलंपियाड देना शुरू करेंगे। एनटीएसई दीजिए 10th में आकर के। Correct answer is Sutlej and Kali यहाँ पे, ठीक है। So it's a very good program, मतलब in fact I should suggest your foundation course guys. अगर आप maths and science foundation level का पढ़ना स्टार्ट करते हैं फ्रॉम 9th ऑनवर्ड्स, आपका 11th 12th में आपको बहुत बेनिफिट मिलने वाला है in the JEEs as well, because it takes time, right. So foundation courses हैं अनअकैडमी के ऊपर, आप उसके लिए जा सकते हैं, काफी बढ़िया चीजें हैं भाई, और बताऊंगा अभी बहुत कुछ स्पेशल आपको, right. So I will read the leader boards after this question, ठीक है, पक्का। So I will read the leader boards after question number 16, क्योंकि हमारे बहुत सारे अमेजिंग चैंपियंस बहुत अच्छी अच्छी बातें कर रहे हैं। चलिए, सो गंगा प्लेन बेटा कौन से कौन से जगह के बीच में एक्सटेंड करता है? The Ganga plain extends between which river? Ghaggar and Teesta, Ganga and Tapti, या फिर both A and B? Come on, coding बिल्कुल हेल्पफुल है बच्चे। हाय सोनाली, कैसे हैं आप? सैंपल पेपर बच्चे देखो, CBSE Class 9 का ऑफिशियल सैंपल पेपर रिलीज नहीं हुआ है, it's, it's release for class 10th अभी तक के लिए। मूविंग ऑन फर्दर, मैंने मॉक टेस्ट करवाए हैं on the latest CBSE pattern base, तो मैंने ऑलरेडी वीडियोस पढ़े हुए बच्चे channel के ऊपर, आप उनको देख सकते हैं। तो आप मैंने मॉक टेस्ट करवाए थे based upon the latest CBSE pattern, मैं और भी मॉक टेस्ट करवाने वाला हूं आपको, you can join for that as well. तो वो वाले क्वेश्चंस आपको लेटेस्ट पैटर्न पे मिलेंगे, केस बेस्ड स्टडीज हैं आपके, uh, फिल इन द ब्लैंक्स हैं आपके, मैथ्स ऑफ फॉलोइंग्स हैं, ये सारी चीजें आपको वहां पे मिलेंगी। Assertion reason, assertion reason questions भी वहां पे हैं, राइट। चलिए, so correct answer both A and B, that is Ghaggar and Teesta rivers. बच्चे क्लास नाइन का जो पैटर्न होता है वो एग्जैक्टली बोर्ड पैटर्न होता है, ठीक है, क्लास टेन बेस्ड पैटर्न होता है, बट जो क्वेश्चन पेपर सेट करने का फ्रीडम है वो थोड़ा सा स्कूल्स के पास होता है, ये फैक्ट है, ठीक है। बट गाइडलाइंस स्ट्रिक्टली cbse की होती हैं। cbse कई बार बहुत सारे मॉडल पेपर्स भी सेंड करते हैं, तो based on that your paper comes, तो थोड़ा बहुत मॉडिफिकेशन आप एक्सपेक्ट uh, कर सकते हो, ठीक है। चलिए let's move on further. Janvi, Neha, Aditya, Nishant, Harman, Shivam, Ishan, Ankush, Vishav, Krishna, but patterns आपको बच्चे सेम मिलने वाले हैं, so there is no like differentiation in the patterns, okay. तो ninth and tenth it's more over aligned in each other, right. चलिए so let's move on further guys. हाँ, बट आपका बोर्ड एग्जाम नहीं होता क्लास नाइन्थ पे, ये ध्यान रखना है। Eastern extension of Deccan plateau are formed by dash. चलिए फटाफट से बताइए, डेक्कन प्लेट्यू के अगर हम ईस्टर्न एक्सटेंशन की बात करेंगे तो कौन-कौन से हिल्स आपको देखने को मिलते हैं? महादेव हिल्स, मैकल रेंज और या फिर कैमूर हिल्स। इसको याद करने का बड़ा ही मजेदार तरीका मैं आपको बताता हूं अभी। फटाफट से आप लोग आंसर दो, फिर मैं आपको तरीका बताता हूं, बड़ा ही मजेदार तरीका है। चलिए सो बच्चे हंड्रेड प्लस लाइक्स आज के सेशन का aim, keep on liking the video, अभी तक लाइक नहीं किया हुआ है। From Uttarakhand, that's amazing. Yes बच्चे, कोडिंग बहुत हेल्पफुल है, आप डेटा साइंस के लिए जा सकते हैं, आप जा सकते हो बच्चे सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग के लिए, आप बहुत बहुत अच्छा करियर बना सकते हैं, राइट। कोडिंग इज मतलब कोडर्स का तो स्वैग चलता है भाई हर जगह कहीं ना कहीं। यस आई रिमेम्बर, चला गया सोनाली, चला गया भाई, चला गया, चला गया बच्चे। That I will send for sure, कल वाला और आज वाला दोनों सेंड कर दूंगा। Some issues with my system itself, तो I will download it and I will send it for sure, ठीक है, don't worry about it, I will send it by at most after the class ends, पक्का। चलिए तो correct answer is all of the above. देखो इसको याद करने का बड़ा ही सिंपल तरीका है, eastern extension of Deccan plateau, इसको ऐसे याद करो, तीन हिल्स का नाम याद रखना है। बेटा अगर आपके नंबर खराब आते हैं और आपकी मम्मी स्ट्रिक्ट है तो मम्मी क्या बन जाएंगी, मेरी मम्मी खतरनाक, ठीक है, बहुत सिंपल तरीके से। अगर आपके नंबर कम आए एग्जाम में और मम्मी आपकी स्ट्रिक्ट है तो मम्मी क्या बन जाएंगी, मेरी मम्मी खतरनाक, ठीक है। तो मेरी मम्मी खतरनाक से क्या याद रहेगा, महादेव हिल्स, मैकल रेंज और कैमूर हिल्स। इजी है ना, मेरी से महादेव, मम्मी से मैकल और खतरनाक से कैमूर। तो ये तीन हिल्स आपने याद रखने हैं। क्या है आपके डेक्कन प्लेट्यू का ईस्टर्न एक्सटेंशन। अगर आप ईस्ट में बढ़ेंगे तो डेक्कन प्लेट्यू के, तो आपको ये तीनों हिल रेंजेस मिलेंगी। कौन सी हिल रेंजेस? मेरी मम्मी खतरनाक, महादेव, मैकल और कैमूर। आपको ऐसे याद रखना है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं ऑन द लीडर बोर्ड जल्दी से। सो आई होप आपको याद रहेंगी ये चीजें। Got it guys?
बच्चे इसके बाद आ, मतलब इसके बाद तो मैं मेंटी नहीं करा रहा हूँ, इसके बाद Mind Maps कराऊंगा। इस मेंटी को खत्म करने के बाद I will be doing the Mind Maps. अच्छा कर रहे हो Vishav, well done well done well done. Okay 100 likes, thank you Mohit, क्या बात है। कोडर का हैकर वाला स्वैग, ओहो बहुत बढ़िया, हाँ समझ गया समझ गया, आ गए भाई हमारे। अच्छा मैं, अरे अल्ट्रा नहीं लगाना है, अल्ट्रा से हमारा निमोनिक बिगड़ जाएगा, इतना भी नहीं बढ़ाना है भाई, ठीक है। What lies north of Narmada river? Central highlands, Deccan plateau, Lonavala या फिर पीर पंचल। नर्मदा रिवर के नॉर्थ में क्या लाई करता है? सेंट्रल हाईलैंड्स लाई करते हैं, डेक्कन प्लेट्यू लाई करता है, लोनावाला लाई करता है या पीर पंजाल लाई करता है। Very good. Shall make it soon बच्चे, so I have my schedule things, I'll have to premiere it, ठीक है, because अभी already this week schedule is fixed, so I'll find out a slot कि कौन सा slot free है and then I'll make and premiere it. So that is something I need to do. Fine. Hi Shania, how are you? Priyanshu भाई, मैंने स्पष्ट शब्दों में शुद्ध हिंदी और इंग्लिश दोनों में बताया बच्चे आपको। क्लास 9 का पैटर्न जो होता है एग्जैक्टली बोर्ड पैटर्न जैसा ही होता है, बट फ्लेक्सिबिलिटी होती है, स्कूल भी पेपर सेट कर सकता है based upon the guidelines from the board, ठीक है। तो मतलब पैटर्न सेम रहने वाला है, इतना ध्यान रखो। चलिए सेंट्रल हाईलैंड्स, बेटा स्कूल सेट करेगा तो थोड़ा घुमा करके भी देगा पेपर, चिल मारो उसके लिए। Okay, the correct answer is central highlands. अगर आप नॉर्थ ऑफ नर्मदा रिवर जाएंगे तो आपको मिलेगा सेंट्रल हाईलैंड्स, साउथ ऑफ नर्मदा जाओगे तो मिलेगा आपको डेक्कन प्लेट्यू। हाय यश, कैसे हो? वेरी वेरी सिंपल बच्चे, पीर पंजल हिमाचल के अंदर है, ना कि हमारे प्लेट्यू रीजन में। जानवी बड़ा अच्छा खेल रहे हैं आज, क्या बात है। Neha, Aditya, Nishant, Harman, we have Shivam, Ishan, Rishabh and Yash with me. That's amazing guys, that's amazing. ऐसा कुछ नहीं है जानकी बच्चे, ऐसा कुछ नहीं कि अगर आप 11th में ह्यूमैनिटीज नहीं लोगे तो आप लॉयर नहीं बन सकते, दैट्स नॉट अ प्रॉब्लम, ठीक है। क्लैट होता है, आप उससे अच्छा लॉ कॉलेजेस में जाते हो, so it's not like that कि आप नहीं देंगे तो हम नहीं बन पाएंगे, ऐसा कुछ भी नहीं, ठीक है। So when was Laccadive, Minicoy and Amindivi renamed as Lakshadweep? फटाफट से बताइए, लक्षद्वीप, मिनिकॉय और आमिनदीप जो था उनको रीनेम करके लक्षद्वीप नाम कब दिया गया? 1975, 1973, 1974 और 1978। Come on guys, very very simple. Hi Arohi बच्चे, I'm not from a commerce uh, stream, I'm from a science guy. So I am from the science stream. I took science in my class 11th and 12th. Can't literally tell about commerce. Very sorry for that. So Arohi, आपका question था what are the lines in commerce? If you are asking the scope in commerce, then it also has a several good amount of scope. You can go to many government jobs that are commerce related. You can become CA, you can become CS. बहुत सारा स्कोप है कॉमर्स लेने के बाद भी. It's not like that. Depends upon what fits you, like what you best fit.
तो आपको कौन सा सब्जेक्ट ज्यादा बढ़िया लगता है, कौन सा स्ट्रीम आपका इंटरेस्ट है, तो go along that and what are your clear objectives. तो इसके हिसाब से आपको स्ट्रीम लेना चाहिए, पीयर प्रेशर में नहीं। चलिए, तो करेक्ट आंसर इज 1973। सो एनालाइज योरसेल्फ कि which subjects you are doing good, आपको क्या लगता है कि what is your ultimate aim, एक होता है ना अपने को ये बनना है ऐसा कुछ करके, and then only go for the proper stream. Okay, we have Janvi, we have Neha, we have Aditya, Nishant, Shivam, Vishav, we have आपका प्यारा Yash, we have T S Ankush and Ashish Yadav. Hi Ashish, कैसे हैं आप? चलिए क्वेश्चन नंबर 20 बच्चे, आज का हमारा सेकंड लास्ट क्वेश्चन है, फिर हम लोग स्टार्ट करेंगे हमारे आज के Mind Maps, ठीक है। चलिए सेकंड लास्ट क्वेश्चन है, फिर हम लोग स्टार्ट करेंगे हमारा आज का Mind Maps. And here we go, here we go, here we go. नहीं भाई, नहीं नहीं नहीं, I have to become a professor, how should I go? Asim, there are several ways to become. You can go for clearing JRF and NET and then go on to do PhD generally, because that is a requirement. आप किसी भी बड़े colleges में जाओगे, so they will ask you something. So the Andaman and Nicobar Islands are a group of dash islands, 574, 523, 572, 510, right? So you, these are your options. Then moving on further, if you want to become professor and all, then depends upon which subject professor you are going to become. So you have to be specialized in your subject. वो कर सकते हो, रिसर्चेस वगैरह कर सकते हो, तो there are lots and lots of scopes, right? पहले सब्जेक्ट डिसाइड करना है, प्रोफेसर मनी हाइस्ट वाला मत कहना कि सर वो वाला बनना है, ठीक है। तो करेक्ट आंसर इज 572, बिल्कुल सही बात है भाई। 572 से 73 ग्रुप ऑफ आइलैंड्स है टोटल, रफ एस्टिमेट है बच्चे, अप्रोक्सीमेट एस्टिमेट्स है, ठीक है। So we have Johanna, we have Disha, we have Khyati, we have Yash, Vishav, Neha, Shivam, Nishant, we have Aditya, we have Janvi with us. क्या बात है यार, that's amazing, that's amazing guys, that's amazing. बेटा ऐसा कुछ भी नहीं है कि यूपीएससी क्लियर करने के लिए, यूपीएससी सिविल सर्विस क्लियर करने के लिए ह्यूमैनिटीज लेनी पड़ती, मैंने नहीं ली थी। I took PCMB in my 11th and 12th। ऐसा कुछ नहीं कि यूपीएससी वाले मना कर देंगे आपको। You can be from any stream, you are eligible. Graduate होना चाहिए आपको, 21 इयर्स का होना चाहिए minimum. That's a basic eligibility to appear for civil services exams, ठीक है। कोई ऐसा मैंडेटरी नहीं कि आप ह्यूमैनिटीज नहीं लोगे तो आपको नहीं अपीयर करने दिया जाएगा। चलिए, तो finally we have the last question guys, इन्होंने अभी भी आ, भाई यूट्यूबर बनने के लिए ऐसा आपको टैलेंट बहुत जरूरी है, ठीक है। And my best of luck if you want to become so. चलिए, so let's move on further guys, question number 21 की बात करते हैं। आजकल यूट्यूब बहुत बूम पे चल रहा है। देखो सब्जेक्ट्स प्रीलिम्स के बच्चे आपके जनरली sst रिलेटेड ज्यादा ही हैं, ठीक है। And then we have the mains में ऑप्शनल्स भी होते हैं आपके पास। तो डैश आर द सर्कुलर और हॉर्सशू शेप्ड कोरल रीफ्स। किसी दिन मैं सेशन ले लूंगा यार तुम लोग के लिए, ठीक है, strategy session. What, what careers can SST give you, ऐसा करके एक सेशन, ठीक है, strategy टाइप कि क्या क्या करियर आप sst के साथ बना सकते हो या ह्यूमैनिटीज के साथ बना सकते हो, ऐसा क्या कर सकते हो। सो आई थिंक आपके क्वेरीज काफी क्लियर हो जाएंगे उसमें। ऐसे बताना थोड़ा सा you know in between the questions काफी डिस्ट्रैक्टिव भी होता है फॉर मेनी पीपल, ठीक है। तो करियर एडवाइस को अपन तब करेंगे, फिलहाल हम लोग क्वेश्चन कर लेते हैं। तो dash are the circular और हॉर्स शू शेप्ड कोरल रीफ्स, एटॉल्स बोलते हैं इनको हम लोग, बैरियर रीफ्स बोलते हैं, फ्रिंजिंग रीफ्स बोलते हैं या पॉलिप्स बोलते हैं। Come on guys, very simple. Okay okay okay, very simple. So बच्चे रागनी, मैंने अभी आपको यही चीज बताई कि I take a specific session because अभी हम कर रहे हैं ज्योग्राफी, या लास्ट के एक दो मिनट में I discuss you with this, क्योंकि अभी क्या हो जाता है ना, फिर ऐसे बच्चे जो टॉपिक है ना अपना वो रह जाएगा, and I do not want, because आपका term 1 आ रहा है, तो कहीं ना कहीं आपको नाइन्थ पे फोकस करना चाहिए अपने Exams के ऊपर। कंग्रेचुलेशन जानवी, वेलकम बच्चे, and uh, let me just, uh, you know shout out for the people. So a big shout out from my side for all the lovely people, oh, those who were there in the Menti. तो जिन्होंने लास्ट तक मेंटी ने हार नहीं मानी, सारे चैंपियंस हो भाई मेरे लिए। Janvi, Neha, Shivam, Vishav, Aditya, Nishant, Johanna, Disha, Ayush from Bihar, Harvan from PW, and so many amazing people. Apart from these 10 toppers, there are 75 amazing super duper performers. ठीक है, सुपर परफॉर्मर्स, सुपर लर्नर्स, जिन्होंने बहुत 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 अच्छा परफॉर्म किया है। तो well done guys, well done champions. And अब हम शुरुआत करते हैं हमारे खेला का पार्ट 2, दैट इज हमारे आज के mind maps, physical features of India. चलिए तो शुरुआत करते हैं हमारे क्लास के पार्ट 2 के। अगले 10 मिनट मैं शायद आपके चैट्स को रिस्पॉन्ड नहीं करने वाला हूं। क्यों? बिकॉज मैं आपको पढ़ाने वाला हूं, ठीक है, तो ध्यान से चलिए। Will the term 1 be easy? बच्चे देखो, ये तो पेपर बताने वाला, देखो इजी सबके लिए सब कुछ है अगर आप पढ़ के गए। देखो मैं बताता हूं आपको, देर आर 3 कैटेगरीज। पहले वो होते हैं जो एक हफ्ते पहले पढ़ाई करते हैं, तो उनके लिए paper is like easy to moderate, very simple, ठीक है। कुछ बच्चे जिंदगी में तूफानी करना चाहते हैं, वो पेपर वाले दिन उसके सुबह ही अपनी बुक्स उठाते हैं, तो उनके लिए वो रोडीज के ऑडिशन से कम नहीं होता जो आपका टेस्ट पेपर होता है, ठीक है। और कुछ बच्चे होते हैं जो हमेशा थोड़ा थोड़ा करके पढ़ रहे होते हैं, सो उनको प्रिपेयर होता है, तो उनके लिए इट्स लाइक हलवा पूड़ी। तो it depends upon your preparation, not the paper exactly. अगर आपने पढ़ा है, देखो बहुत सिंपल सी बात है, अगर मैं आपको क्वेश्चन ऐसे दे दूं, आइडेंटिफाई द माउंटेन रेंजेस, ठीक है, the mountain ranges are made up of compressed and altered rocks. It houses the longest range as Pir Panjal and also contain the valleys like Kumaon in Himalaya. Sorry, uh, this thing, Kullu and Manali. तो आपने आइडेंटिफाई करना है। अब ऐसे घुमा के दे दिया, अगर मैंने ठीक से पढ़ा है, मैंने बुक रीडिंग की है, तो मुझे पता है मैं हिमाचल की बात कर रहा हूँ। अगर मैंने नहीं पढ़ा, मैंने सिर्फ ये पढ़ा कि second range of Himalaya range is Himachal, बस, तो मैं कंफ्यूज हो जाऊं, ठीक है। तो अपने को बहुत हर तरीके से तोड़ मरोड़ के हर तरीके से पढ़ना होता है, इस चीज को ध्यान रखिएगा, बिल्कुल सिंपल।
आ, या चलिए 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 आदित्य मिल गया मिल गया मिल गया भाई, वेरी वेरी वेल डन बच्चों, बहुत बहुत सिंपल। बच्चे क्लास टेन के सैंपल पेपर से आप क्लास नाइन का पैटर्न गेस कर सकते हो, उस टाइप के क्वेश्चंस प्रैक्टिस कर सकते हो जो मैंने ऑलरेडी करवाए हुए हैं ऑन द channel बच्चों, तो ध्यान रखिए इस चीज का। मॉक टेस्ट को देखिए, जो मॉक टेस्ट की वीडियोस आपने नहीं देखे हैं तो प्लीज वॉच देम, ठीक है। और भी मॉक टेस्ट मैं आपके लिए लेके आ रहा हूं तो उनको अटेंड जरूर करना, आपको बिल्कुल लेटेस्ट पैटर्न पता चल जाएगा कि किस तरीके के क्वेश्चन आ रहे हैं। Please elaborate Rajendra, what do you want to ask? Okay Janvi, sad to hear that. कल का टॉपिक बच्चे मैं आपको टेलीग्राम पे ही सेंड करता हूँ, जैसे आज भी किया था। So will be sending on the Telegram itself, so don't worry about it. It will be a revision topic, so आपके कोलैबोरेटिव रिवीजन है, ठीक है। चलिए लेट्स सोर्सेज वाला है Shweta, I have already discussed in the special class as well, तो कुछ खास सोर्सेज से क्वेश्चन बहुत ज्यादा नहीं आ रहा, केस बेस्ड वाले I will be bringing for you, ठीक है। तो कल I will be planning up with a special class, तो I will share the link in the group, आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं, case based as case based and assertion reason, ठीक है। चलिए so let's get started with the physical features of India mind maps. Okay चलो भाई, अब कुल मिला के बात आती है यार कि ये फिजिकल फीचर्स क्या चीज है, ठीक है। अब फिजिकल फीचर्स देखो, बहुत सिंपल सी बात है, we talks about the different kinds of land forms. हमारे यहाँ प्लेट्यूज हैं, हमारे प्लस प्लेन एरियाज हैं, हमारे पास माउंटेन्स हैं, हमारे पास कोस्टल एरियाज हैं, फिर हमारे पास घाट्स हैं, वेस्टर्न घाट्स। अब आप लोग को लगता होगा यार सर घाट क्या चीज होती है, ठीक है। देखो बहुत सिंपल सा तरीका है, अगर आप इंडिया का मैप देखोगे, इंडिया का जो मैप है बच्चे वो नीचे से थोड़ा ट्रायंगुलर दिखता है और काफी इरेगुलर भी दिखता है, आपको दिखता है कि नहीं दिखता है? बहुत सिंपल सी बात है, ठीक है। उसका रीजन है बिकॉज हमारा जो वेस्टर्न पार्ट है और हमारा जो ईस्टर्न पार्ट है वो प्लेन नहीं है, वहां पे भी हिल्स हैं गाइस। हाँ उतने बड़े हिल्स नहीं है जितने हिमालयाज में, बट वहां पे भी ठीक ठाक हिल्स हैं। और वो वाला जो हिली सेक्शन है उसको हम कहते हैं हमारा घाट सेक्शन, ठीक है। तो दो तरीके की तरफ हमारे हिल्स हैं, एक हमारे वेस्टर्न पार्ट में और एक हमारे ईस्टर्न पार्ट में। तो जो भारत के वेस्टर्न पार्ट है उसको हम वेस्टर्न घाट्स कह देते हैं, भारत के ईस्टर्न पार्ट पे उसको हम ईस्टर्न घाट्स कह देते हैं। इसके बारे में थोड़ा सा डिटेल में अभी आपके साथ मैं डिस्कस करूंगा इन अ टैबुलर फॉर्म। चलिए नॉर्दर्न प्लेन्स की बात करते हैं, जहां पे आप रहते हो, जैसे मैं रहता हूं दिल्ली साइड पे, नॉर्दर्न प्लेन्स है, यूपी एमपी का थोड़ा सा पार्ट, एमपी तो एग्जैक्टली नहीं है, ठीक है, इट्स बिहार, पार्शली झारखंड, तो वेस्ट बंगाल वाला रीजन, तो ये अपना हो जाता है प्लेन एरिया, नॉर्दर्न प्लेन। फिर हम लोग बात करते हैं डेजर्ट्स की, रेगिस्तान, ठीक है, जो कि हमारा राजस्थान वाले साइड पे थोड़ा थोड़ा गुजरात कवर करता है। और फिर हम लोग बात कर लेते हैं हमारे आइलैंड्स की। पीछे पीछे मेरे आपको एक मस्त वाली बीच दिखाई होगी, ठीक है, बीच, तो ये वाले हमारे हो जाते हैं आइलैंड्स। चलिए सो जल्दी से इन सारी चीजों की बात कर लेते हैं। That let's talk about the tectonic plates. अब बच्चे जितने भी लैंडफॉर्म्स बनते हैं, जो लैंड फीचर्स बनते हैं, हमने तो बनाए नहीं, किसने बनाए? नेचर ने। अब नेचर के अंदर कुछ तो होगा ना, नेचर के अंदर बच्चे टेक्टोनिक प्लेट्स हैं, ठीक है।
तो हमारा ये पूरा लिथोस्फीयर वाला पार्ट है, it is divided into several parts, जिसको आप कह सकते हैं टेक्टोनिक प्लेट्स। ठीक है, अब ये प्लेट्स होती हैं ना बच्चे, कंटिन्यूअसली मूव करती हैं, कंटिन्यूअसली चलती रहती हैं। क्यों चलती रहती हैं? बिकॉज इनके नीचे से पड़ता है प्रेशर। अर्थ के अंदर आप जाओगे तो बच्चे आपको क्या मिलेगा? बहुत सारा हीट, बिकॉज अंदर से अर्थ, अर्थ क्या है, बहुत गर्म है, और ये हीट के साथ साथ molten magma, magma is a substance, semi solid semi liquid substance को बोलते हैं, जो कि अर्थ के अंदर आपको दिखाई देता है, अर्थ के अंदर मिलता है। और ये गरम गरम मैग्मा बॉयल होता रहता है, जिसके चलते ऊपर इस पे हीट क्रिएट होती है, भाप बनती है, वेपर बनता है, और वो राइज करता है ऊपर, और वो क्या करता है, धक्का मारता है हमारी टेक्टोनिक प्लेट्स को, right. So very very simple. तो बच्चे जो प्लेट्स एक दूसरे से अपार्ट जाती हैं, ठीक है, इनको हम कहते हैं डाइवर्जेंट प्लेट्स। आप पीछे मेरे एरोज देख रहे होगे ऑपोजिट डायरेक्शन में, तो ये जब एक दूसरे से ज्यादा अपार्ट चले जाएंगे तो बीच में गैप क्रिएट हो जाता है, जिसको हम कहते हैं फॉल्ट। और ये फॉल्ट के चलते बच्चे बहुत सारे केसेस में वैलीज वगैरह भी फॉर्म होते हैं, राइट। चलिए आगे बढ़ते हैं, ट्रांसफॉर्म प्लेट्स की बात करते हैं। ट्रांसफॉर्म प्लेट्स का काम होता है बच्चों एक दूसरे के अगेंस्ट स्लाइड मारना, ठीक है, एक ऊपर जा रही है, एक नीचे के साइड जा रही है, स्लाइड कर रही है, तो बीच में क्या जनरेट होता है, काफी ज्यादा फ्रिक्शन होता है। कई बार ऐसा होता है बच्चे जब फोर्सेस काफी हैवी होती हैं, इनके साइड बहुत सारी फोर्सेस अटैक करती हैं इनके ऊपर, देन व्हाट हैपेंस, ये जो प्लेट्स हैं कुछ ज्यादा स्लिप कर जाती हैं एंड इनके बीच में अगेन एक गैप क्रिएट होता है, जिसको हम क्या बोलते हैं, फॉल्ट कहते हैं कहीं ना कहीं, ठीक है। और जब कभी भी बच्चे इनके बीच का फ्रिक्शन बहुत ज्यादा हाई हो जाता है और ये उस फोर्स को कंट्रोल नहीं कर पाते, तो ये उसको रिलीज कर देते हैं। और जब ये फोर्स रिलीज होती है तब आपको अर्थक्वेक एक्सपीरियंस करने को मिलता है, राइट। तो ये बड़ी इंपॉर्टेंट और मजेदार चीज है। और एक पार्ट मैं और डिस्कस कर लेता हूं, that is convergent plates. Convergent, C for convergent, C for come closer. इनका काम है पास में आना, ठीक है। तो ये प्लेट्स क्या करती हैं बच्चे, एक दूसरे के पास आते हैं और ऐसे केसेस में कुछ कंडीशंस बनती हैं। नंबर वन, सपोज करो अगर एक बड़ी प्लेट, ठीक है, बड़ी टेक्टोनिक प्लेट एक छोटी वाली टेक्टोनिक प्लेट से कोलाइड करती है, तो उसमें क्या होगा, जो हमारी बड़ी वाली प्लेट है, जो थोड़ी डेंस प्लेट है, वो थोड़ा सा ब्रेक करके नीचे की तरफ जाएगी, it will move towards down, वो नीचे के साइड जाएगी। और जो हमारी हल्की वाली प्लेट है, थोड़ी लेस डेंस प्लेट है, स्मॉलर प्लेट बच्चे, वो ऊपर के साइड जाएगी। This is what has led to the formation of Himalayas. अगर हम हिमालयाज की बात करते हैं तो हिमालयाज में ऐसे ही हुआ। तो हमारी यूरेशियन प्लेट थी बच्चे, वो काफी बड़ी थी, काफी डेंस थी, और जो भारत की इंडो ऑस्ट्रेलियन प्लेट थी, ठीक है, वो क्या थी, थोड़ी हल्की प्लेट थी, लेस डेंस थी। तो बच्चे जब इन दोनों में आपस में लड़ाई हुई तो क्या हुआ, आपस में जब ये लोग का कोलिजन हुआ, टक्कर लगी, देन जो हमारा यूरेशियन प्लेट था वो थोड़ा सा ब्रेक हुआ और नीचे की तरफ गया, और जो हमारा इंडो ऑस्ट्रेलियन प्लेट था वो थोड़ा सा ऊपर की तरफ गया। And when this Indo Australian plate raised up, it risen up, then what happened, जो हिमालयाज थे हमारे वो क्रिएट हुए। पहले हिमाद्री बना, फिर हिमाचल बना, फिर लास्ट में शिवालिक्स बना, और आज भी ग्रो कर रहा है। क्यों? बिकॉज हमारी इंडो ऑस्ट्रेलियन प्लेट ये यूरेशियन वाले के अंदर और अंदर तक जा रही है, it's moving up and up and up, ठीक है। तो यूरेशियन थोड़ी सी नीचे होती जा रही है, इंडो ऑस्ट्रेलियन और ऊपर उठती जा रही है। तो this is how the Himalayas were created. चलिए जल्दी से आगे आ जाते हैं, हिमालयाज की बात कर लेते हैं थोड़ी सी, and then will move further. चलिए।
Menti is already over guys, Menti over हो चुकी है। ओके ओके फाइन फाइन बच्चे। अर्चित भाई तुम खलनायक कब से बन गए? हाय एफ एफ गॉड बच्चे 8 बजे, शुद्ध शाम के 8 बजे, बिल्कुल eight P M, eight dot dot zero zero P M आपको CBSE Class 9 पे channel देखने को मिलेगा। स्टार्टिंग मैंने क्विज से की थी और अब मैं आपको करा रहा हूं Mind Maps, ठीक है, तो कर लीजिए फटाफट से। बच्चे इंडिया इन साइज वाला मैं अलग से टॉपिक करवा चुका हूं आपको, ऑलरेडी मैं करवाया था, अभी दोबारा से आई कंप्लीट। आज मैं फिजिकल फीचर्स का करवा रहा हूं, इंडिया साइज एंड लोकेशन इसमें नहीं इंक्लूड होगा, राइट, वेरी वेरी सिंपल। बच्चे आर्ट साइड के बारे में टेल, मैं कह रहा हूँ आपके strategy session ले लूंगा। My myself I am not from the art side, number one thing in my intermediates. Second I still take a session with you, मैंने आर्ट्स लिया था ग्रेजुएशन वगैरह में जाकर के, ठीक है, तो I I take a strategy session. फिलहाल this is not a strategy session बच्चे, ये सेशन है term 1 के ओरिएंटेड, तो I hope you would love to focus there, तो उस पर फोकस कर लेते हैं जो अभी नीड ऑफ द आवर है, ठीक है। चलिए, कौन से स्कूल है भाई, एक सब पूरे एक दिन में मैराथन करवा देंगे क्या इसको, मतलब लाइक उसकी तुम्हारे सारे सब्जेक्ट्स एक दिन में कैसे हो जाएंगे, अलग ही चल रहे तो नया प्रैंक। हाय कृषा, श्योर बच्चे, मैंने already have taken Shreyas this thing into consideration, क्योंकि अभी term 1 जो है ना हमारा एमसीक्यू पे जा रहा है, that's the reason I am doing more and more of MCQ based questions, ठीक है। बट कुछ बच्चे कह रहे हैं सर हमारे स्कूल वाले सब्जेक्टिव भी पूछ रहे हैं, so I make a special video out for them जहां पे सब्जेक्टिव को थोड़ा सा डिस्कस कर लेंगे, राइट। चलिए, hello Deepika, hello everyone, hello Tanvi, I am very good बच्चे, मैं बहुत बहुत सही हूँ, ठीक है। हेलो दीपिका, चलिए तो आप फटाफट से कर लीजिए मेरे साथ Mind Maps. जो बच्चे क्विज मिस कर चुके हैं आप लोग 8 बजे एग्जैक्ट ज्वाइन किया करिए, ठीक है। आपने क्विज मिस किया बच्चे, 8 से 8:40 तक हम क्विज कर रहे थे, आप लोग चैप्टर को थोड़ा सा रिवाइज करें, ठीक है, ध्यान रखिए इस चीज को। ओके ओके या so let's continue the topic. चलिए, सो बच्चे हम लोग हिमालयाज की बात करें तो I told you how the Himalayas were formed, ठीक है, बहुत सिंपल सी बात है। अच्छा, अब अब बात कर लेते हैं हिमालयाज के डिवीजन की। हिमालयाज को हम लोग दो टाइप से डिवाइड करेंगे। पहला तो उनका लॉन्गिट्यूडनल डिवीजन, लॉन्गिट्यूड्स के बेसिस पे, या आप कह सकते हो लोकेशन बेसिस पे, राइट। सो कहीं ना कहीं इस पे हम लोग हिमालयाज की तीन पैरेलल रेंजेस की बात करते हैं। तो तीन माउंटेन रेंज मिलकर के बच्चे हिमालयन रेंज बनाते हैं। कौन कौन सी माउंटेन रेंजेस हैं? हिमाद्री, जिसको आप ग्रेटर हिमालयाज कहते हैं, हिमाचल जिसे आप लेसर हिमालयाज कहते हैं, और शिवालिक जिसको हम आउटर मोस्ट हिमालयाज के नाम से भी जानते हैं। चलिए, अब एक बहुत सिंपल सा तरीका है बच्चों इनको याद करने का। जो हिमालय है हमारा, इसके तीन बच्चे हैं। सबसे इंटेलिजेंट बच्चा है हमारा हिमाद्री, एवरेज बच्चा है हमारा हिमाचल और सबसे नालायक बच्चा है हमारा शिवालिक्स, ठीक है। सो हमारे जो हिमाद्री भैया हैं, इनके नंबर, इनके मार्क्स हमेशा बढ़िया आते हैं, ठीक है, मतलब मिनिमम सिक्स थाउजेंड नंबर तो इनके आ ही जाते हैं, ठीक है। तो आप नंबर से याद रखो, we are talking about elevation, कि अगर कोई एवरेज एलिवेशन पूछा आपने क्या याद रखना है, हिमाद्री सबसे इंटेलिजेंट था, ठीक है। कितने मार्क्स आते थे मिनिमम इसके, सिक्स थाउजेंड। कितना एलिवेशन हुआ, सिक्स थाउजेंड मीटर्स। यहाँ पे विथ काफी मिलेगा, मतलब जो माउंटेन्स होते हैं काफी बड़े होते हैं, काफी चौड़े होते हैं। सो करीब आपको लाइक, uh, कश्मीर के आसपास माउंटेन्स में आपको फोर हंड्रेड किलोमीटर्स के आसपास विथ मिलेगा। अरुणाचल में थोड़ा सा स्टीप हो जाता है वन फिफ्टी किलोमीटर्स के आसपास, राइट। टोटली जो हिमालयन बेल्ट है आपका, ऐसा एक आर्क बनाता है, ठीक है, एक आर्क क्रिएट करता है जो कि करीब ट्वेंटी फोर हंड्रेड किलोमीटर्स का डिस्टेंस कवर करता है। तो इस चीज को आप थोड़ा सा ध्यान रखना है, राइट। देन अगर हम लोग हिमाद्री के कोर की बात करें, हिमाद्री के हिस्से बना हुआ है, it's made up of granite. पूरे टाइम यहाँ पे स्नो रहता है, तो आपके, आप जा सकते हैं, आराम से विजिट कर सकते हैं। हालांकि माउंटेन्स का हाइट इतना ज्यादा है that is really very difficult, तो जनरली माउंटेन क्लाइंबर्स वगैरह जो है ना उसको क्लाइंब वाइम्ब करके, घूम घूम करके आते हैं, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं बच्चों, हिमाचल और लेसर हिमालयाज पे। आपके मैक्सिमम फेवरेट टूरिस्ट डेस्टिनेशंस आपको यहीं मिलेंगे। आपका हिमाचल प्रदेश भी एक स्टेट है जिसको आप जानते हैं, हिमाचल इज ऑल्सो बच्चे माउंटेन रेंज कंप्लीटली, ठीक है। तो आपका कुल्लू हो गया, मनाली हो गया, पीर पंजल हो गया, ये सारी जगह जो है ना आपको हिमाचल के अंदर मिलती है। एवरेज एलिवेशन यहाँ पे माउंटेन्स का थर्टी सेवन हंड्रेड टू फोर्टी फाइव हंड्रेड है, ठीक है। एंड, uh, सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है बच्चे की जो इनका विड्थ है, जो चौड़ाई है, वो करीब फोर्टी फिफ्टी किलोमीटर्स के आसपास की है, राइट। आप सबसे नालायक बच्चे पे आ जाते हैं, शिवालिक्स के बहुत घटिया नंबर आते हैं, इसके नंबर नाइन हंड्रेड से इलेवन हंड्रेड के बीच में ही आते हैं। हिमाचल के ठीक ठाक आते हैं थर्टी सेवन से फोर्टी फाइव हंड्रेड। शिवालिक्स के सबसे घटिया नंबर आते हैं दैट्स नाइन हंड्रेड टू इलेवन हंड्रेड। बट शिवालिक्स हमारा काफी फिट है, तो इसकी जो कमर है ना, कमर समझ सकते हो या विथ वगैरह, वो काफी सही है, टेन टू फिफ्टी किलोमीटर। अब बच्चे रीजनल डिवीजन ऑफ हिमालयास आता है। रीजनल का मतलब होता है एक सर्टेन रीजन के अंदर, जनरली हम लोग रिवर बाउंड्रीज की बात करते हैं कि दो रिवर्स के बीच में आने वाला हिमालयन रीजन, उसको हमने कुछ लोकल नाम्स दिए हैं, कुछ रीजनल नाम्स दिए हुए हैं। जैसे आपका घर का नाम कुछ हो सकता है, आपका बाहर का नाम कुछ होगा, ऐसे हमने हिमालयास को भी रखा हुआ है, ठीक है। चलिए अब जो पहला वाला हमारा हिमालय है वो इडली सांभर का बहुत बड़ा फैन है, ठीक है। पहला वाला हिमालय बच्चा हमारा इडली और सांभर का बड़ा मस्त वाला फैन है। तो इडली से हो गया आपका इंदस रिवर और सांभर से हो गया आपका सतलज रिवर, ठीक है। तो ये कौन सा हिमालय कहलाता है, कश्मीर हिमालय, पंजाब हिमालय या हिमाचल हिमालय, ठीक है। दूसरा वाला हिमालय हमारा शाहरुख खान का बहुत बड़ा फैन है। शाहरुख खान के एस से हो गया सतलज और के से हो गया काली रिवर, इसको हम कहते हैं कुमाऊं हिमालय, ठीक है। तो भाई ये बॉलीवुड और शाहरुख खान का बहुत जबरदस्त फैन है, दैट इज कुमाऊं हिमालय, ठीक है। फिर एक हमारा बड़ा फेमस डॉन है भाई नेपाल का, नेपाल हिमालय को समझ लो वहां का बहुत फेमस डॉन है, और इस डॉन का लोकल नाम है कल्लू टकला, कल्लू टकला बड़े ही आराम से समझ सकते हैं आप कि कल्लू के के से यहाँ पे हो गया काली और टकला के टी से हो गया तीस्ता, ठीक है। और उसके बाद क्या चलते हैं हम लोग आसाम की चाय पीने। तो आसाम की देखो चाय बहुत फेमस है, टी बहुत फेमस है, अगर चाय के साथ ढोकले हो जाए तो मजा ही आ जाएगा, है ना। तो टी और ढोकला, ठीक है, तो टी और ढोकला कहाँ मिलने वाला है? आसाम हिमालय। टी के टी से हो गया तीस्ता और ढोकले के डी से हो गया आपका दिहांग, ठीक है। तो दिहांग और तीस्ता के बीच में आपको मिलते हैं आसाम हिमालय। तो ये हो गए हमारे रीजनल हिमालय। इडली सांभर, शाहरुख खान, ठीक है, कल्लू टकला और हमारा लास्ट में ढोकला के साथ चाय, टी और ढोकला। तो ऐसे करके आप याद सकता सकते हो हिमालय का रीजनल डिवीजन। आई बात समझ में? चलिए, सो ये तो अपने हो गए भैया हिमालय एकदम सुपर शॉर्ट तरीके से। चलिए अब नॉर्दर्न प्लेन्स को डिस्कस करते हैं फटाफट से गाइस। अरे बिल्कुल हिमालय गया हूं भाई, अभी अभी होकर के आया हूं। चलिए आ, या एलिवेशन इज बेसिकली बच्चे the altitude, the height of a place from the sea level, that's the average elevation. Okay चलिए लेट्स मूव ऑन फर्दर, जल्दी से चलते हैं बच्चे। गंगा हिमालय नहीं है, ठीक है, वेरी वेरी सिंपल। गंगा, हाँ, गंगोत्री ग्लेशियर से ओरिजिनेट करती है, that is in the Himalayan ranges, but we don't have division as Ganga Himalaya, ठीक है। तो जो रीजनल थे, जो आपके फॉर एग्जांपल जितने भी डिवीजन थे I have discussed with you, please mnemonics याद रखना, आपको रीजनल ऑन द टिप्स याद हो जाएगा। रीजनल इडली सांभर, इंदर सतलज, पंजाब हिमाचल कश्मीर, ठीक है, शाहरुख खान कुमाऊं हिमालयस, फिर कल्लू टकला नेपाल हिमालयस, फिर ढोकला और चाय, that dhokla and tea, that is Assam Himalayas. ये चार ऐसे रीजनल, और इससे क्वेश्चन आएगा ही आएगा, ठीक है बच्चे। नॉर्दर्न प्लेन्स की बात करते हैं ना, तीन पार्ट्स में आप नॉर्दर्न प्लेन को डिवाइड करोगे, ठीक है। कौन कौन से पार्ट्स है? पंजाब प्लेन, ये हम लोग रीजन के हिसाब से डिवाइड कर रहे हैं, रिलीफ फीचर्स के हिसाब से नहीं, ठीक है। रीजन के हिसाब से हम लोग तीन पार्ट्स में बात करते हैं नॉर्दर्न प्लेन्स की। सेवन लाख स्क्वायर किलोमीटर्स का एरिया है, तीन मेजर रिवर्स है जिन्होंने नॉर्दर्न प्लेन्स को बनाया है, इंडस, गंगा और ब्रह्मपुत्र, ठीक है। चलिए सो फटाफट से बात कर लेते हैं पंजाब प्लेन, गंगा प्लेन और ब्रह्मपुत्र प्लेन। बट अब पंजाब प्लेन मैक्सिमम लाई करता है आपका पाकिस्तान के अंदर, इंडिया के पास थोड़ा सा कम रीजन है, पंजाब वाला रीजन आप कह सकते हो, ठीक है। यहाँ पे काफी ज्यादा फर्टाइल लैंड है, सो इसको हम दोआब रीजन भी कह सकते हैं। दोआब क्या होता है, जैसे for example the land between the दो रिवर्स, ठीक है, टू रिवर्स, दो नदियां हैं उनके बीच में थोड़ा सा जमीन का पोर्शन है, that is called as a Doab region. जैसे पंजाब को हम लैंड ऑफ फाइव रिवर्स कहते हैं ना, बहुत फर्टाइल एरिया है। वैसे ही पूरा पंजाब प्लेन काफी फर्टाइल है बच्चे, और मैक्सिमम पार्ट आपको यहाँ के इसका पाकिस्तान में देखने को मिलेगा। Okay moving on further guys, ठीक है, गंगा प्लेन एक्सटेंड करता है आपका घाघर और तीस्ता रिवर के बीच में। तो घाघर रिवर और तीस्ता रिवर के बीच में जो एरिया है that is called as the Ganga plain. Delhi, Haryana, UP, West Bengal, Bihar, little parts of Jharkhand, ये आपका आ जाता है गंगा प्लेन में। और लास्ट बात करते हैं ब्रह्मपुत्र प्लेन की, ठीक है। सो मैक्सिमम जो आसाम का प्लेन वाला एरिया है, प्लेन रीजन है, that is in the Brahmaputra plain. चलिए।
ओके, अब फटाफट से हम लोग बात कर लेते हैं बच्चे नॉर्दर्न प्लान्स, प्लेन्स के रिलीफ फीचर्स के बारे में। नॉर्दर्न प्लेन्स बिल्कुल फ्लैट नहीं है, आपको पता होना चाहिए। अगर आप उत्तर प्रदेश के भी सदर्न यूपी में जाएंगे, ठीक है, जैसे बुंदेलखंड वाले रीजन में आप जाओगे तो आपको हिल्स देखने को मिलते हैं। वहां पे छोटे छोटे हिल्स होते हैं, बहुत बड़े नहीं होते हैं, but still you can see, तो थोड़ा सा प्लेट्यू रीजन लग जाता है। Okay, so we are the northern plains के चार डिविजन्स की हम लोग बात करते हैं, भाबर रीजन, तेराई रीजन, भांगर रीजन और खादर रीजन। देखो जब हमारी रिवर्स होती है ना, जो रिवर्स बेटा जब वो माउंटेन्स में होती है तो उनके पास बहुत वॉल्यूम होता है, बहुत फोर्स होता है, पानी भी बहुत सारा होता है, तो easily they are able to move down. Plus आपको माउंटेन्स के अंदर बच्चे स्लोप्स मिलेंगे, स्लोप माउंटेन्स ऐसे हैं, राइट, तो जो रिवर नीचे आ रही होती है बहुत इजीली आती है, but when it enters the plain areas ये स्लोप क्या होता है, थोड़ा सा फ्लैट हो जाता है। तो बेचारी रिवर्स को बहुत मुश्किल होता है अपने साथ सारे पेबल, स्टोन्स, सैंड, सिल्ट, इन सब चीजों को कैरी करके आगे बढ़ना। तो रिवर क्या करती है, जितना भी अपना हैवी लोड होता है, बड़े बड़े पत्थर हो गए, पेबल्स हो गए, इन सारी चीजों को एक जगह पे छोड़ देती है, डिपॉजिट कर देती है। ये करीब 8 टू 16 किलोमीटर का स्ट्रेच है, ठीक है। आप जनरली हरिद्वार वगैरह के आसपास घूमोगे तो आपको बहुत क्लियरली दिख जाएगा, राइट। चलिए, तो इस रीजन को हम कहते हैं भाबर रीजन। अब यहाँ पे क्या होता है बच्चे, जो पत्थर होते हैं, जो पेबल्स होते हैं, वो इतने ज्यादा जमा हो जाते हैं कि जो हमारा रिवर का वॉल्यूम है बड़ा कम हो जाता है, और ये आपको कह सकते हो कि रिवर दिखाई देनी बंद हो जाती है। तो हमें ऐसा लगता है रिवर खो गई, रिवर कहीं जाती नहीं है, रिवर इज फ्लोइंग बीनीथ, वो उन पत्थरों के नीचे से धीरे धीरे चैनल्स में डिवाइड होके फ्लो कर रही होती है। फिर फाइनली एक रीजन आता है बच्चे जहां पे सारे पेबल्स वगैरह खत्म हो जाते हैं, देन रिवर री इमर्जेस देयर, और उस रीजन को हम तेराई रीजन कहते हैं, ठीक है। यहाँ पे रिवर का वॉल्यूम भी अच्छा होता है, प्लस रिवर के पास बहुत सारी सैंड एंड सिल्ट होती है, तो mixing up of sand and silt काफी इस एरिया को स्वैम्पी या कीचड़ वाला बना देता है कहीं ना कहीं, ठीक है। तो अगर आप दुधवा नेशनल पार्क जाएंगे तो आपको तेराई रीजन काफी अच्छे से देखने को मिलेगा। I think it's in Pilibhit tiger reserve as well, I will make sure once. तो बट दुधवा नेशनल पार्क तो 100%। ओके, भांगर और खादर बच्चे एलुवियल सॉइल के जोन्स हैं। Northern plains is covered of the alluvial soils, हम सबको इस चीज का थोड़ा सा पता है ना, फर्टाइल सॉइल होती है। सो भांगर और खादर दो ऐसे रीजन है जहां पे एलुवियल मिट्टी, एलुवियल सॉइल के जो अलग अलग पार्ट्स में आपको मिलती है। दैट मींस भांगर रीजन के अंदर आपको पुरानी एलुवियल सॉइल मिलेगी जो काफी इनफर्टाइल हो चुकी है, खेती बाड़ी के लिए, कल्टीवेशन के लिए बिल्कुल अच्छी नहीं है, ठीक है। और जो खादर रीजन है जनरली आपको वहां मिलेगा जहां पे फ्लड्स वगैरह थोड़ी ज्यादा आती है, तो यहाँ पे जो सॉइल है वो काफी रिन्यू होती रहती है, चेंज होती रहती है, right. So they have the more and more new alluvial soil, तो यहाँ पे न्यू एलुवियल मिट्टी आपको प्रोवाइड की जाती है, आपको मिल जाती है, ठीक है। तो Khadar is the new alluvial soil और Bhangar is the old alluvial soil. Bhangar infertile होता है, खादर आपका फर्टाइल होता है। भांगर में बहुत बड़े बड़े कंकर टाइप की चीजें मिलती हैं, नोड्यूल्स मिलते हैं, और खादर के अंदर ये चीज बहुत मिनिमम होती है, राइट। तो ये हो गए हमारे नॉर्दर्न प्लेन्स का डिवीजन। अब क्विकली पेनिनसुलर प्लेट्यू पे आते हैं, फिर वाइंड अप करेंगे अगले पांच मिनट्स के अंदर, ठीक है। चलिए let's move on further guys. बच्चे आज क्लास टेन का नहीं लिया हुआ था। हाँ भाई term 1 ही है, term 1 ही है, term 1 ही है।
Menti is already over Muskan, खत्म हो चुका है मेंटी। दिव्यांशु बच्चा मेंटी खत्म हो चुका है, बहुत लेट आए हैं आप, बहुत बहुत लेट आए हैं, you are very very late guys. बच्चे term 1 स्टार्ट होगा आपके सितंबर एंड अक्टूबर फर्स्ट वीक के अंदर, वेरी वेरी सिंपल, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं बच्चे। Most fertile is the Khadar region, okay, Khadar region is more fertile region, आप कह सकते हो most fertile, it's very very good for agriculture, very simple, ठीक है। Alluvial soil is a soil, मिट्टी को कहते हैं हम लोग सॉइल, ओके। भांगर में it's it's a very like old one because it was deposited earlier, now it is dried up, you can say like this, ठीक है। अगर मिट्टी को आप थोड़ी देर बाहर धूप में छोड़ दो तो सूखी सूखी अजीब सी हो जाती है, राइट। कई बार बहुत मोटी मिट्टी होती है, बहुत टेक्सचर बहुत रफ होता है उसका, तो वैसा मिट्टी हमको भांगर में मिलता है, right. And the Khadar will get the smooth smooth one, बहुत स्मूथ वाला fine texture. Okay, let's talk about peninsular plateau guys. Peninsular plateau में एक दिमाग लगा लो, नीचे का जो रीजन है अपना, नीचे ट्रायंगुलर वाला रीजन और मध्य प्रदेश और उसके आसपास का रीजन, ये पूरा अपना पेनिनसुलर प्लेट्यू कहलाता है, ठीक है। पेनिनसुला हम उस लैंडफॉर्म को बोलते हैं that is surrounded by water on three sides. जैसे इंडिया जो एक पेनिनसुला है, हमारे एक साइड पे अरेबियन सी, एक साइड पे बे ऑफ बंगाल है और एक साइड पे नीचे के पास अपने पास इंडियन ओशन, तो that's why India is a peninsula, ठीक है। Plateau is a table land, flat table land, जैसे टेबल का टॉप होता है ना, वैसा थोड़ा सा प्लेट्यू का टेक्सचर होता है और इसमें हिल्स वगैरह थोड़े बहुत आपको देखने को मिल जाते हैं, राइट। तो भारत के अंदर बच्चे हम पेनिनसुलर प्लेट्यू को दो पार्ट्स में डिवाइड करते हैं, सेंट्रल हाईलैंड्स और डेक्कन प्लेट्यू। इनके बीच में आती है नर्मदा रिवर। अगर आप नर्मदा रिवर के नॉर्थ में जाएंगे तो आपको सेंट्रल हाईलैंड्स मिलेगा, आप नर्मदा रिवर के साउथ में जाओगे तो आपको डेक्कन प्लेट्यू मिलेगा। बस इतना सा आपने याद रखना है, ठीक है। आपको सेंट्रल हाईलैंड्स के अंदर मालवा प्लेट्यू मिलता है जो जनरली मध्य प्रदेश के आसपास आपको देखने को मिलेगा। फिर बुंदेलखंड और बाघेलखंड और आगे जाएंगे, मालवा से भी आप थोड़ा ऊपर बढ़ेंगे towards the Uttar Pradesh border, तो आपको बुंदेलखंड और बाघेलखंड देखने को मिलता है, राइट। जैसे ग्वालियर वाला रीजन है, उससे ऊपर आप चले जाइए तो इनफैक्ट अगर आप सदर्न उत्तर प्रदेश में भी जाएंगे बच्चे, सदर्न यूपी के अंदर भी आपको थोड़े बहुत हिल्स देखने को मिल जाते हैं, राइट। जैसे लखनियादारी फॉल्स हैं, चूनाधारी वाटरफॉल्स हैं, ये उत्तर प्रदेश का ही पार्ट है लेकिन प्लेट्यू रीजन में है, बुंदेलखंड वाले रीजन में, ठीक है। तो ये जो बुंदेलखंड बाघेलखंड है, they are the extensions of the central highlands. Central island के मतलब नॉर्थ ऑफ नर्मदा रिवर, आप एमपी वाले साइड पे बढ़ेंगे, मध्य प्रदेश वाले साइड पे आपको मालवा रीजन मिलेगा, मालवा से थोड़ा और आगे बढ़ोगे आपको मिलेगा बुंदेल और बाघेलखंड। तो इनका जो रीजनल नेम्स हैं बच्चे वो चेंज होते जाते हैं, ठीक है। जैसे आप रीजन चेंज करते जाएंगे आपका regional name will keep on changing. Entire setup is called as central highlands, ठीक है। चलिए डेक्कन प्लेट्यू थोड़ा ज्यादा बड़ा है comparatively, very good for black soil, very good for cotton cultivation, और ये आपका साउथ ऑफ नर्मदा रिवर लेता है। बच्चे ये प्लेट्यू थोड़ा सा आपका नॉर्थ ईस्ट में भी एक्सटेंड करता है और इसके नॉर्थ ईस्टर्न एक्सटेंशन को हम कहते हैं कार्बी एंगलोंग प्लेट्यू, नॉर्थ कछार हिल्स या फिर मेघालय।
तो नॉर्थ ईस्टर्न एक्सटेंशन है मेघालय आपका, किसका? डेक्कन प्लेट्यू का। ध्यान रखना इस चीज को बहुत बहुत अच्छे से। चलिए सो फटाफट से हम लोग आगे बढ़ जाते हैं। ये कुछ हमारे वेस्टर्न घाट्स और ईस्टर्न घाट्स हैं बच्चे। भारत का जो नीचे का ट्रायंगल है ना, उसमें एक भारत का वेस्टर्न पोर्शन है, महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटक, केरला, ये वाला। एक भारत का ईस्टर्न पोर्शन तमिलनाडु, उड़ीसा, ठीक है, ये वाला तेलंगाना, आंध्र प्रदेश। तो बहुत सिंपल सी बात है बच्चे, जो हमारे वेस्ट और ईस्ट कोस्ट है इनमें दो तरीके के वेरिएशन है। एक तो हमारे घाट्स हैं, घाट्स हो गए हमारे हिली रीजन्स, हिली सेक्शन, और कोस्टल प्लेन हो गया कंपैरेटिवली प्लेनर एरियाज। तो इस तरीके से आप समझ सकते हैं, right. Okay, so western Ghats और on the western arm of peninsular plateau, और ईस्टर्न घाट्स पड़ते हैं हमारे पेनिनसुलर प्लेट्यू के ईस्टर्न पार्ट पे। अब वेस्टर्न घाट्स बच्चे काफी रेगुलर है, तो यहाँ पे आपको माउंटेन पासेस बहुत ज्यादा मिलेंगे। ट्रेन से अगर आप जाओगे आपको बहुत सारे टनल्स मिलेंगे। लोनावाला के बारे में आपने सुना होगा महाराष्ट्र में, मानसून में बड़ा सुंदर लगता है, it's a very famous you know tourist destination. Goa के अंदर दूध सागर फॉल्स हैं, आसपास बहुत सारे हिल्स हैं वहां पे, तो वो वेस्टर्न घाट्स हैं, ठीक है। कभी गूगल करना, यूट्यूब पे देखना, दूध सागर फॉल्स बहुत सुंदर है गाइस, बहुत सुंदर है। कभी whenever you get a chance do a train journey to that, आपको एक्चुअली एक्सपीरियंस होगा। पूरे टनल्स बने हुए हैं, बिकॉज वेस्टर्न घाट्स में क्या होता है कि रिवर्स फॉल नहीं करती, राइट। इंडिया की मैक्सिमम रिवर्स फॉल करती हैं बे ऑफ बंगाल में। सिर्फ नर्मदा और तापी ऐसी दो रिवर्स हैं जो भारत में अरेबियन सी में फॉल करती हैं, बाकी सारी रिवर्स आपकी फॉल करती हैं on the Bay of Bengal, ठीक है। अगर क्वेश्चन आता है name the west flowing rivers of India, आपके क्या लिखना है? नर्मदा और तापी, ठीक है। वेस्टर्न घाट्स का एलिवेशन ज्यादा है बच्चे, एवरेज 900 टू 1600, और ईस्टर्न घाट्स का थोड़ा कम है, 600 के आसपास, ठीक है। तो वही वही simple, Eastern Ghats Bay of Bengal, Western Ghats Arabian Sea. And uh, सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि भाई जब मानसून आता है तो ईस्टर्न घाट्स को कहीं ना कहीं पहले बारिश होती है। हालांकि जब सॉरी वेस्टर्न घाट्स की को बच्चे पहले रेनफॉल मिलती है, और जब ईस्टर्न घाट्स की बात करते हैं हम लोग तो मानसून के टाइम पे इनको काफी लेट मिलती है, generally in October and November, so they receive the winter rainfall. अब ऐसे ही हमारे कोस्टल प्लेन्स बनते हैं, ठीक है बच्चे। जो गुजरात वाला एरिया है, वहां का जो कोस्ट है, वहां का जो कोस्टल प्लेन एरिया है, उसको हम कहते हैं कथियावर कोस्ट, ठीक है। महाराष्ट्र से गोवा के बीच का जो प्लेन एरिया है उसको हम कहते हैं कोंकण कोस्ट, ठीक है। गोवा के आगे साउथ में आप बढ़ेंगे कर्नाटका की तरफ, वहां का जो प्लेन एरिया है उसको हम कहते हैं कन्नड़ कोस्ट, और आपका केरला के आसपास वाला जो प्लेन एरिया है, coastal plain area, that is called as Malabar coast, ठीक है। ऐसे आप जब ईस्टर्न पार्ट पे आएंगे, आपको तमिलनाडु के आसपास का जो रीजन है उसको हम लोग क्या कहते हैं बच्चों, उसको हम कहते हैं we call it as Coromandel coast. उससे ऊपर आप उड़ीसा वाले साइड पे बढ़ेंगे उस रीजन में तो उसको हम लोग कहते हैं नॉर्दर्न सरकार्स। आप ऐसा समझ सकते हैं, ठीक है। ईस्टर्न कोस्टल प्लेन्स हमारे थोड़े से ज्यादा ब्रॉड हैं compare to the western coastal plains, okay. चलिए, सो ये थोड़ी सी बातें हो गई वेस्टर्न और ईस्टर्न कोस्टल प्लेन के बीच में। लास्ट टॉपिक हमारा आज का आइलैंड्स। देखो डेजर्ट्स की बात भी मैं करूंगा आपसे। अंडमान निकोबार और लक्षद्वीप। अंडमान आता है हमारा बे ऑफ बंगाल में, लक्षद्वीप आता है हमारा अरेबियन सी वाले साइड। अंडमान निकोबार काफी बड़ा है बच्चे, Andaman in the north, Nicobar in the south, ठीक है। और अगर हम बात करें 572 टू 23 ग्रुप ऑफ आइलैंड्स को हम अंडमान निकोबार कंप्लीटली कहते हैं। एडमिनिस्ट्रेटिव हेडक्वार्टर इसका पोर्ट ब्लेयर है। यहाँ पे भारत का ओनली एक्टिव वॉल्केनो है, that is Barren Islands. Lakshadweep को हम कई बार कोरल आइलैंड्स कहते हैं, ठीक है। उसका रीजन है कि यहाँ पे कोरल रीफ्स बहुत ज्यादा हैं। कोरल्स कुछ नहीं होते हैं बच्चे, माइक्रोस्कोपिक ऑर्गेनिजम्स होते हैं जो कि जब उनकी डेथ हो जाती है, जब वो मर जाते हैं, सो कैल्शियम कार्बोनेट सिक्रीट करते हैं और उसकी प्रॉपर्टी होती है वो जमता जाता है तो एक बड़ा मजेदार रीफ बनाता है, ठीक है, एक प्लेटफॉर्म, एक फीचर बनाता है, इसको हम कोरल रीफ कहते हैं। आप जब कभी स्कूबा डाइविंग जाओगे आपको ऐसे ऐसे कोरल्स दिखेंगे, ऐसे वेव करते हुए एकदम टेंटिकल्स टाइप में, जैसे कॉटन टेंटिकल्स बनाती हूँ, राइट। सो ये अरेबियन सी में काफी छोटा है, 32 स्क्वायर किलोमीटर का एरिया है। तो 1973 में तीन चीजों को ग्रुप करके लक्षद्वीप बनाया गया, लकाद्वीप, मिनिकॉयर और अमनदीप। डेजर्ट्स आते हैं बच्चे भारत के राजस्थान वाले बेल्ट में, जो कि आपको देखने को मिलेगा ज्यादातर वेस्टर्न राजस्थान में और कुछ पार्ट्स गुजरात के अंदर। Barchans important feature, Luni is the only large river here. चलिए, so that finally winds up your topic that is physical features in India. ज्यादा टाइम ले लिया आपका, आई नो that guys, ठीक है, बट बहुत जरूरी था कि आपको थोड़ा सा रिवाइज करवा दिया जाए। बच्चे आप अपने डाउट्स पूछ सकते हैं, आ, अपने आप डाउट्स पूछ सकते हो। Saurabh, you can go ahead with the doubts, ठीक है। देखो मैं Mind Maps करा रहा था, I was I had already taught the chapter in parts, मैंने ऑलरेडी चैप्टर बच्चे पार्ट्स में कवर कराया हुआ था, तो I was just giving you a quick revision, a quick revision of the mind maps, ठीक है। बच्चे Madhya Pradesh is not the desert region, इस चीज को आपने समझना पड़ेगा। Madhya Pradesh is the plateau region, Malwa plateau है। मध्य प्रदेश के जो बीहड़ वाले क्षेत्र आते हैं जहां पे वेजिटेशन काफी कम हो जाता है, that is not the desert, ठीक है। तो आपका डेजर्ट कवर करता है गुजरात स्टेट से लेकर के, जहां से अरावलीज का थोड़ा बहुत, अ, बिगिनिंग शुरू होता है, and then it moves on further to the Rajasthan वाला बेल्ट, राइट। तो ये आपको थोड़ा देखना पड़ेगा। हरियाणा के आउटर पार्ट्स में अरावलीज पहुंचते हैं, फाइनली खत्म होते हैं आपके दिल्ली रेस पे। तो मेजर भारत का जो वेस्टर्न राजस्थान वाला एरिया है वहां पे आपको ज्यादा देखने को मिलेगा प्रॉपर डेजर्ट, जैसलमेर, बीकानेर, ये सारी चीजें। मेंटी ऑलरेडी ओवर है बच्चे, मेंटी इज ऑलरेडी ओवर। नहीं नहीं बच्चे, आप, आप देखो, आप पूछ सकते हो, आपका राइट है। See I you all know that guys, जितने बच्चे मेरे साथ पढ़ते हैं आपका देखो राइट होता है, तो आपका बिल्कुल राइट हो। मुझे बड़ा अच्छा लगता है जब आप लोग डाउट्स पूछते हो, see because you are my eyes and ears, है ना, आप ही तो हो जो मुझे बताओगे। तो मैं यहाँ पे रिवाइज कराता बच्चा आपको एक एक डिटेल, मैंने पार्ट्स में एक्चुअली चैप्टर कराया था। देखो चैप्टर बहुत बड़ा है तो बहुत जल्दी तो नहीं हो सकता, that's obviously a part. I was trying my best कि जितनी जल्दी हो सके आपको रिवाइज कराऊं, राइट। चलिए, सो आप उसको बिल्कुल देख सकते हैं, वीडियोस पार्ट बाय पार्ट पढ़े, मैंने इसमें अलग-अलग प्रॉपर फीचर्स कवर किए हैं इन डेप्थ, तो you can go for that also. Mind maps are like a quick revision, ताकि आपको एक रिकॉल हो जाए, राइट।
चलिए, तो मैं एक और बार आप बोलो तो मैं एक बार रिविजन सेशन भी लेके आ सकता हूँ जिसमें पूरा आपको क्रंच कराया जा सके। चलिए, फ्री स्पेशल क्लासेस होते हैं बच्चे, यूज माई कोड ज्वाइन करिए। Unacademy Combat वापस आ चुका है आपके लिए, एक करोड़ तक की स्कॉलरशिप है, 19 सितंबर को exam है, 11 AM। Invite code use करना है कॉम्बैट नाउ, राइट गाइस, आपको कोड यूज करना पड़ेगा कॉम्बैट नाउ, उसको यूज करिए, विन कर सकते हैं आप बहुत जबरदस्त वाला स्कॉलरशिप और मे बी अ सब्सक्रिप्शन, राइट। चलिए, सो भाई मंडे को आ जाइए प्लस और आइकॉनिक, देखो प्लस कोर्सेज लॉन्च हो चुके हैं, वहां पे आपको प्रॉपर एक एक चीज का सपोर्ट मिलता है। यूट्यूब पे क्या होता है, एक टाइम में बहुत सारी चीजें करवानी होती हैं, सो कई बार ऐसा होता है कि बच्चे पॉसिबल नहीं हो पाता, बट इन प्लस या आइकॉनिक की हम लोग बात करते हैं तो बच्चे एक एक टॉपिक को हम लोग ब्रेक करके अलग अलग चीजों पे बहुत ज्यादा हम लोग के कोर्सेज होते हैं, बहुत सारी चीजों को अपन ना बहुत बहुत ज्यादा डेप्थ में जाकर के करते हैं, तो बहुत अमेजिंग है। और सबसे बेस्ट पार्ट है कि we are very few, like we are few like people in the batches, तो proper one to one attention is possible. यहाँ पे कई बार आपको लगता है कि सर मेरे क्वेरीज को रिस्पॉन्ड नहीं कर रहे हैं ना, तो वहां पे ऐसा बिल्कुल भी आपको फील नहीं होगा। फोर मंथ, सिक्स मंथ्स, एट मंथ्स के लिए बच्चे एक्सटेंड करवा uh, हो सकता है। अगर आप मिनिमम वन ईयर का लेते हैं, four months extension, minimum two years, six months, five years के आप एनरोल कर रहे हो, so will have for eight months, right. चलिए, तो बच्चे अगर आप नीट और जेई के एस्पिरेंट्स हैं तो आप लोग दो साल का कोर्स बाय कर सकते हैं cbse का। जब आप नीट और जेई देने जाएंगे अपना सब्सक्रिप्शन, वहां पे आपको 25% ऑफ मिलने वाला है, राइट। अगर आपने ओलंपियाड्स क्रैक करने हैं, अभी से जेई प्रिपेयर करना है, तो foundation course is the right thing for you guys, ठीक है। दो साल का फाउंडेशन कोर्स आपको 25% ऑफ देता है नीट और जेई के ऊपर, right, when you take the subscriptions guys. चलिए, 10% ऑफ के लिए cbse 10 यूज करिए। डाउनलोड द अनअकैडमी ऐप, अभी भी नहीं किया हुआ है। Any doubts please do let me know. Hi Muskan, what happened बच्चे, क्या बोल दिया किसने तुमको? Best book reading, I am not not a huge book fan in fact. हाँ, I can tell you with the NCERT ones, read two to three or four topics at a time, make some questions and uh, then that's the best part you can say. Hi Kaushik, how are you Kaushik भाई, कैसे हैं आप? चलिए, हाँ बिल्कुल बिल्कुल कृष्णा, बिल्कुल सही। मानेसर वगैरह सब आगे जाओगे ना, सोहना मानेसर, तो आपको दिख जाएगा, अरावली दिखता है, बहुत क्लियरली दिखता है वहां पे। ओके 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 बच्चे, okay okay okay, thank you so much guys. चलिए, अच्छा लगा मेरे को। एनी डाउट्स प्लीज मुझे बताना जरूर, ठीक है। मैं आपके लिए स्पेशल क्लासेस लूंगा, वहां पे भी मुझे बताना, तो I I sort all your doubts, ठीक है। चलिए, so bye guys, take care, have a nice day. देखो बहुत ज्यादा पढ़ा दिया तुम लोग को, अब तुम्हें लग रही होगी भूख, तो please go and have something, मस्त जबरदस्त अच्छे से पढ़ाई करो। मिलते हैं कल शाम को आठ बजे मस्त सेशन के साथ। Bye bye guys.